हेलो हाय दोस्तों, welcome back to Udaan digital. Udaan digital के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आप सभी का हार्दिक स्वागत है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की class. सेकंड class हमने ये स्टार्ट की है, एक class अपनी हो चुकी है और उस class में हमने सीखा था नंबरों का ज्ञान, है ना। क्योंकि maths हमने स्टार्ट किया है तो अगर हम गणित सीखना चाहते हैं तो सबसे पहला जो हमारा टॉपिक होता है वो होता है हमें नंबरों का ज्ञान होना चाहिए, और वो हमारी class हो चुकी है। तो अगर आप इस यूट्यूब चैनल पर पहली बार आए हैं तो मेरी रिक्वेस्ट रहेगी कि आप सबसे पहले जाकर पहले नंबर वाली class class वन देखें, फिर आप यहाँ पर अगर class टू देखेंगे तो आपको चीज़ें क्लियर होगी। क्योंकि हमारा उद्देश्य है आपको maths पढ़ाने का कि हम आपको जो maths पढ़ा रहे हैं तो आप आपके एग्जाम में हंड्रेड परसेंट स्कोर करें और आपका सिलेक्शन हो। बाई चांस किसी वजह से आपका सिलेक्शन इस बार नहीं होता है तो कम से कम आप एक maths के बेहतरीन टीचर बन चुके हों। इस उद्देश्य से हमारा ये maths का जो सीरीज चल रहा है ये चल रहा है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की class. तो आज की class में हम डिस्कस करेंगे fraction, भिन्न और दशमलव के प्रकार, कितने प्रकार के fraction होते हैं, उनके क्वेश्चंस कैसे बनते हैं, और decimal कितने प्रकार के होते हैं, उनके प्रश्न कैसे बनते हैं। तो आइए डिस्कस करते हैं। सबसे पहले अपन समझ लेते हैं कि <clears throat> जो लास्ट class में हमने पढ़ा था उसका थोड़ा सा रिवीजन अपन करेंगे। तो एक ट्री देख लेते हैं, फ्लो चार्ट एक देख लेते हैं कि हमने क्या क्या चीज़ें डिस्कस की थी लास्ट class में। तो लास्ट class में हमने नेचुरल नंबर पढ़े थे। नेचुरल नंबर क्या होते हैं, ठीक है, थोड़ा सा एक रिवीजन हो जाएगा बस, और कुछ भी नहीं, ताकि हम आगे जब पढ़े तो हमें कोई दिक्कत फेस ना करनी पड़े। सबसे पहले हमने पढ़ा था नेचुरल नंबर यानी कि प्राकृत संख्याएं। तो नेचुरल नंबर क्या होते थे सर, एक से लेके एक से लेके अनंत तक, एक दो तीन, ये जो नंबर होते थे इनको हम कहते थे नेचुरल नंबर। फिर हमने डिस्कस किया था कि इन नंबरों में हमें एक नंबर की कमी नजर आ रही है, वो नंबर क्या है, तो होल नंबर हम डिस्कस करेंगे। जिस नंबर की कमी नजर आ रही है वो नंबर हम इंक्लूड कर लेंगे और वो नंबर है जीरो। तो अगर आप नेचुरल नंबर्स के साथ साथ जीरो को भी इंक्लूड कर लेते हो तो ये नंबर कहलाते थे होल नंबर। फिर हमने डिस्कस किया था इंटीजर क्या होते हैं। इंटीजर मतलब पूर्णांक, ठीक है, होल नंबर मतलब पूर्ण संख्या होता है, पूर्ण संख्या, और ये होता है पूर्णांक। ये हमने पहली class में डिस्कस किया है तो उतना डिटेल में नहीं जाएंगे, बस एक ब्रीफ में आपको नॉलेज दे रहा हूं। अगर आप डायरेक्ट ये class देख रहे हैं तो आपको पहले फर्स्ट class देखनी चाहिए, then आपको यहाँ आना चाहिए, तो चीज़ें बेहतर क्लियर होगी। इंटीजर होते हैं सर माइनस से लेके minus two, minus one, minus zero, one, two, three, इस तरीके से ये सारे नंबर कहलाते हैं इंटीजर। फिर हमने समझा था कि सम संख्याएं क्या होती हैं, ऑड नंबर्स क्या होते हैं, इवन नंबर क्या होते हैं, ठीक है। ऑड नंबर that means क्या, ऐसे नंबर जिनमें दो का भाग नहीं जाए, जो दो के पहाड़े में नहीं आते उनको हम ऑड नंबर या फिर विषम संख्याएं कहते हैं, ठीक है। ये पिछली class में हम डिस्कस कर चुके हैं, विषम संख्याएं, ये सम संख्याएं।
और क्या चीज़ डिस्कस की थी हमने? अभाज्य संख्या डिस्कस की थी। ऐसी संख्याएं, ऐसी संख्याएं जिसमें किसी नंबर का भाग नहीं जाता, केवल एक का और खुद का ही भाग जाता है। ऐसे नंबर जो केवल वन से डिवाइड होते हैं और खुद से डिवाइड होते हैं। Number which is divisible by one and itself, number which is only divisible by one and itself is called prime number या अभाज्य संख्याएं। तो ये भी हमने डिस्कस किया था, हमने रिलेटिव प्राइम डिस्कस किया था, हमने को प्राइम डिस्कस किया था, कंपोजिट नंबर डिस्कस किए थे। उसके बाद अब हम आगे आते हैं, ठीक है। तो हम जा रहे हैं फ्रैक्शन पढ़ने। तो फ्रैक्शन पढ़ने से पहले मैं ये जानना चाहूंगा कि भिन्न आप सबको पता है कि p by Q के फॉर्म में बटे में चीजें लिखी हो तो उसको हम भिन्न कहते हैं। तो आप मुझे ये बताएं कि भिन्न में और परिमेय संख्या में क्या फर्क है। हमने परिमेय संख्या अभी नहीं पढ़ा है, मैं आपको यहाँ डिस्कस करूंगा, क्योंकि जब मैं भिन्न पढ़ा रहा हूं तो आपको ये क्लियर होना चाहिए कि परिमेय संख्या और भिन्न में क्या फर्क है, ठीक है। तो भिन्न क्या होता है, तो आप सभी समझ चुके हैं कि भिन्न जो होता है वो p by Q के फॉर्म में होगा, मतलब कोई ऐसा फॉर्मेट, कोई ऐसा नंबर को लिखने का तरीका जिसमें हम इस तरीके से चीजों को लिख रहे हो, इसको हम कहते हैं भिन्न। तो सर फिर परिमेय संख्या क्या है? तो परिमेय संख्या भी जो होती है वो भी p by Q के ही फॉर्म में होती है, बट इनमें फर्क क्या है? अगर दोनों चीजें एक ही है तो फिर दो नाम अलग क्यों हैं? तो दो नाम अलग हैं तो वो चीजें भी कुछ ना कुछ कहीं ना कहीं उनमें डिफरेंट होगा, और वो डिफरेंस हमें समझना है वो क्या है। तो कोई भी दुनिया का नंबर अगर p by Q के फॉर्म में लिखा है तो वो भिन्न है। जैसे कि मान लीजिए मैंने लिख दिया रूट थ्री बाई टू, तो ये एक फ्रैक्शन हुआ, भिन्न हुआ, जिसका न्यूमरेटर है रूट थ्री और डिनोमिनेटर है टू, मतलब जिसका अंश है, अंश है रूट तीन और हर है, और हर है दो, तो इसको हम भिन्न कह सकते हैं। ऐसे ही मैंने लिख दिया कि वन बाई रूट फाइव, तो इसको भी हम भिन्न कह सकते हैं। मैंने लिख दिया वन बाई जीरो, इसको भी हम भिन्न कह सकते हैं, ठीक है। बट ये अनडिफाइंड है, हालांकि मैंने भिन्न के रूप में इसको लिखा है, ये अपरिभाषित है, ऐसा कुछ दुनिया में होता ही नहीं है। अब ये अगर ये है तो क्या ये परिमेय संख्या नहीं है? बिल्कुल भी नहीं। हम इसको परिमेय संख्या नहीं कह सकते, इसे भी परिमेय संख्या नहीं कह सकते और इसे भी परिमेय संख्या नहीं कह सकते। तो परिमेय संख्या हम इनको नहीं कह सकते, क्यों नहीं कह सकते, हम ये चीजों को आगे समझेंगे। चलिए तो शुरू करते हैं कहानी को यहाँ से कि परिमेय संख्या इन्हें हम क्यों नहीं कह सकते। तो सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे परिमेय संख्या क्या होती है। जब हम परिमेय संख्या को समझ जाएंगे तो हम फ्रैक्शन को समझ रहे होंगे, और समझ रहे होंगे तो हम डेसिमल को भी समझ रहे होंगे, ठीक है। और जो कि हमारे नाम चैप्टर का जो टॉपिक है वो क्या है, भिन्न और दशमलव। तो हम भिन्न और दशमलव को तभी बेहतर समझ सकते हैं जब हमारे पास, जब हमारे पास चीजों को समझने की कैपेसिटी आ चुकी हो। और वो कैपेसिटी हमें कैसे लानी है, हर एक छोटी से छोटी बारीक से बारीक चीज को समझना है, ताकि हम आगे जब पढ़ें तो हम केवल चीजों को सीख नहीं रहे हों, बल्कि हम एक maths के बेहतरीन टीचर बन चुके हों, क्योंकि हमारा उद्देश्य और गोल भी यही रहा है, ठीक है। तो चलिए डिस्कस करते हैं, परिमेय संख्या को समझते हैं, क्या है परिमेय संख्या। तो एक बेसिक सी डेफिनेशन लिखना चाहूंगा, दुनिया के ऐसे सारे नंबर जिनको हम p by Q में लिख सकते हैं, ऐसी संख्याएं, ऐसी संख्याएं जिन्हें हम p by Q के रूप में लिख सकते हैं, ऐसी संख्या या ऐसे नंबर ऐसी संख्याएँ जिन्हें हम जिन्हें हम p by Q के रूप में, p p by Q के रूप में लिख पाएँ लिख पाएँ। लिखी हो ज़रूरी नहीं है, अगर नहीं भी लिखी है और उसको हमने अगर p by Q में लिख दिया तो भी वो परिमेय संख्या होगी, बट p by Q के रूप में लिखते आपको आना चाहिए। ऐसा नहीं है कि आपको p by Q के रूप में लिखते ही नहीं आता और आपने कह दिया लिखी ही जा रही है, ठीक है, आपको आना चाहिए। किसी भी डेसिमल नंबर को, किसी भी डेसिमल के बाद रिपीटिंग नंबर को, नॉन रिपीटिंग नंबर को आपको परिमेय के रूप में लिखते आना चाहिए, मतलब p by Q के रूप में लिखते आना चाहिए। जब आप उस नंबर को p by Q के रूप में लिख लेंगे तब आप ये चेक करें कि p और q दोनों के दोनों, दोनों के दोनों कहाँ से बिलोंग करना चाहिए, ये दोनों के दोनों इंटीजर मतलब पूर्णांक होने चाहिए। क्या होने चाहिए? पूर्णांक होने चाहिए। पूर्णांक का मतलब मैं पहले डिस्कस कर चुका हूं पहली class में। ये दोनों नंबर, ऊपर वाला नंबर और नीचे वाला नंबर, दोनों के दोनों पूरे पूरे होना चाहिए, आधा दूधा रूट में दशमलव में नहीं होना चाहिए। और यहाँ पर रूट था इसलिए ये भिन्न तो है पर परिमेय संख्या नहीं है। मैं ये कह रहा हूं कि ऐसी संख्या जो बटे में लिखी हो वो तो भिन्न हो गया, पर बटे में लिखी हो उसके बाद हमें ये चेक करना है कि क्या ऊपर वाला अंश नीचे वाला हर, क्या दोनों के दोनों कंप्लीट नंबर हैं, अपने आप में पूरे नंबर हैं, तो वो होगी आपकी परिमेय संख्या। दोनों के दोनों कंप्लीट नंबर, पूरे नंबर होना चाहिए, ऊपर वाला भी और नीचे वाला भी, ऊपर का नंबर और नीचे का नंबर दोनों के दोनों पूर्णांक होने चाहिए, या तो वो एक हो या सीधा दो हो या सीधा माइनस एक हो। एक बटा दो, तीन बटा दो, सवा डेढ़, पौने दो, ये सब नंबर नहीं होने चाहिए, रूट वाले नंबर नहीं होने चाहिए। क्लियर बात यहाँ तक? अगर ऐसा है तो तो ये परिमेय संख्या अदरवाइज नहीं है। तो मैंने कहा पी और क्यू दोनों क्या होने चाहिए, पूर्णांक होने चाहिए, पहली चीज। दूसरी चीज ये होनी चाहिए कि क्यू जो है, नीचे वाला जो नंबर है वो कभी भी जीरो नहीं होना चाहिए। क्लियर हो गई बात? नीचे जो बटे में नंबर आता है वो कभी भी जीरो नहीं होना चाहिए। और आप यकीन मानिए, आपको आज तक ये नहीं किसी ने बताया, ना ही आपको ये पता चल पाया कि क्यों बटे में जीरो नहीं होना चाहिए, क्यों अपॉन वाला नंबर जीरो नहीं होना चाहिए। तो आइए उसको समझते हैं। सबसे पहले ये चीज क्लियर हो गई आपको, ऐसी संख्याएँ जिनको हम p by Q के रूप में लिख पाएं उनको हम कहते हैं परिमेय संख्याएँ। और p by Q के रूप में लिखने के बाद ये चेक करें कि क्या ऊपर का और नीचे का दोनों नंबर पूर्णांक हैं, इंटीजर हैं, अपने आप में कंप्लीट नंबर हैं, क्या बटे में जीरो तो नहीं है। तो ऐसी संख्या को हम पूर्ण संख्या कहेंगे। फॉर एग्जाम्पल अगर हम लें, कुछ नंबर ले लेते हैं, जैसे मैंने लिया 0.25। अगर मैं 0.25 को लिखना चाहूं तो बताइए कैसे लिख सकता हूं। तो 0.25 को हम लिखेंगे सर डेसिमल हटाते तो अपॉन में क्या लगाते हैं 100, दैट मींस हो गया आपका वन बाई फोर। अब आप चेक करेंगे कि हमने इस डेसिमल नंबर को, इस दशमलव वाली संख्या को p by Q के फॉर्म में लिख दिया, ये रहा आपका p और ये रहा q। और हमने ये चेक किया कि ऊपर वाला नंबर और नीचे वाला नंबर दोनों दोनों अपने आप में कंप्लीट नंबर है, पूर्णांक है, ऊपर और नीचे पूर्णांक, और q का मान जीरो भी नहीं है, चार है। इसका मतलब ये एक परिमेय संख्या होगी। और परिमेय संख्या को डिफाइन करते हैं सर q से। परिमेय संख्या को कहां से डिफाइन करते हैं? Q से। तो ये एक परिमेय संख्या होगी और परिमेय दिखाने का तरीका होता है q।
आर नहीं, ठीक है, आर तो रेशनल नंबर होता है, तो क्यू से डिफाइन करते हैं परिमेय संख्या को, ठीक है, <clears throat> सॉरी रेशनल नंबर ही, परिमेय संख्या को ही रेशनल नंबर कहते हैं, तो इसको हम डिफाइन करते हैं क्यू से, आर से नहीं करते हैं, रेशनल नंबर। परिमेय का मतलब होता है रेशनल नंबर और अपरिमेय का होता है इरेशनल। तो ये एक रेशनल नंबर है, ये एक रेशनल नंबर है, परिमेय संख्या है, और इसको हम डिफाइन करते हैं किससे, क्यू से। क्लियर बात यहाँ तक। ऐसे कोई सा भी नंबर ले लो, ठीक है, जैसे अब मान लीजिए कि मैंने ले लिया 0.35 या 3333 ऐसे चले जा रहा है, तो इसको जब हम बटे में लिखेंगे तो हो सकता है ये चीज़ आपको नहीं नॉलेज में हो, आगे हमारा एक टॉपिक आएगा बार टू फ्रैक्शन कन्वर्ट करना, तो ये जो नंबर है ये 0.3 पर बार है और इसका मतलब होता है एक बटा तीन। अगर आप एक बटे तीन को हल करते हो तो ऐसा ही आएगा। अब कुछ बच्चों का ये डाउट होगा कि सर इसको एक बटे तीन कैसे लिखा, तो पेशेंस रखो, एक पूरा का पूरा चैप्टर इसी पर होगा कि बार वाले नंबर को बटे में कैसे लिखते हैं, ठीक है। फिलहाल आप मानो कि इसको ऐसे लिख सकते हैं, तुम्हें नहीं आता इसका मतलब ये नहीं है कि वो परिमेय संख्या नहीं है, आपको ये सीखना पड़ेगा और हम आपको आगे की class में ये सिखाने वाले हैं। फिलहाल आप ये माने कि रूट पॉइंट थ्री पर बार का मतलब ये होता है जहां P और Q दोनों कंप्लीट नंबर है और बटे में जीरो भी नहीं है, इसका मतलब कि ये भी एक परिमेय संख्या है, मतलब ये भी एक रेशनल नंबर है। क्लियर बात यहाँ तक, किसी को डाउट? चलिए आगे बढ़ते हैं। तो आपको भिन्न में और परिमेय में फर्क समझ में आ गया होगा। हर वो फ्रैक्शन, हर वो P बाई क्यू वाला नंबर, हर वो बटे वाला नंबर भिन्न है, उसमें कोई कंडीशन अप्लाई नहीं है। पर परिमेय संख्या में बटे होना होने के साथ साथ P बाई क्यू के फॉर्म में होने के साथ साथ आपको कुछ कंडीशंस चेक करनी है। पहली कंडीशन, ऊपर वाला मतलब न्यूमरेटर अंश, नीचे वाला मतलब डिनोमिनेटर हर, दोनों के दोनों कंप्लीट नंबर होना चाहिए, आधे दूधे नंबर नहीं होना चाहिए। क्लियर बात यहाँ तक, रूट वाला नंबर नहीं होना चाहिए। तो ये होती है परिमेय संख्याएं। अब हम आगे डिस्कस करते हैं। <clears throat> भिन्न को समझने से पहले कुछ चीजें और प्रैक्टिस कर लेते हैं, थोड़ा सा टाइम जरूर लेंगे, पर चूंकि हमारा उद्देश्य वही है कि हम आपको केवल maths पढ़ाने नहीं, आपको एक टीचर बना के छोड़ेंगे, बस आपको चीजों को छोड़ना नहीं है। अगर आप वीडियो को स्किप करके देख रहे हैं, आप आगे बढ़ा के देख रहे हैं, तो यकीन मानिए आपका पढ़ने का कोई मतलब नहीं है, आप ना पढ़े तो बेहतर होगा, ठीक है। आप कहीं और किसी और यूट्यूब चैनल से किसी और टीचर से पढ़ें जो खुद ही कंटेंट छोड़ के पढ़ाएंगे, मैं नहीं पढ़ाऊंगा, इसलिए आप चीज़ों को पूरा डिटेल में समझें। अब हम बात करते हैं डेसिमल की, ठीक है। अगर हम दशमलव के प्रकार की, तो दशमलव कितने प्रकार के होते हैं, ठीक है। हम्म, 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 हम्म। चलो पहले अपन फ्रैक्शन को ही कंप्लीट कर लेते, फिर डेसिमल पर आएंगे। तो हमने फ्रैक्शन को समझा कि ये परिमेय संख्या होती है और भिन्न होती है। फिलहाल हम भिन्न पढ़ रहे हैं, अब आपको क्लियर है कि भिन्न पढ़ रहे हैं, परिमेय संख्या अलग है, भिन्न अलग है। ऐसी संख्या जिनको हम p बाई क्यू के रूप में लिख पाए, जहां पर p और q दोनों कंप्लीट नंबर, उनको हम परिमेय संख्या कहते हैं। आगे बढ़ते हैं, तो यहाँ से कुछ सवाल हम प्रैक्टिस करेंगे, चीजों को समझेंगे। सबसे पहले हम ये देखेंगे कि भिन्न के प्रकार, तो भिन्न तीन प्रकार के बेसिकली हमने देखे हैं। एक होते साधारण भिन्न, जैसे कि ये लिखा हुआ है, ठीक है, ये भिन्न होते साधारण भिन्न। दूसरा अगर हम डिस्कस करें तो इसके बाद आता है आपके पास <clears throat> ये वाले भिन्न भी साधारण भिन्न की कैटेगरी में आ गए, एक सवाल हो गया आपकी प्रैक्टिस के लिए ये। उसके बाद ये जो फ्रैक्शन है देखिएगा, इसको बोलते हैं मिक्स्ड फ्रैक्शन, क्योंकि यहाँ पर एक पूर्णांक है, मतलब एक इंटीजर है और साथ में एक भिन्न भी है, एक फ्रैक्शन भी आ रहा है, तो इसको हम बोलते हैं मिक्स्ड फ्रैक्शन। क्या बोलते हैं? मिक्स्ड, क्योंकि यहाँ पर ये और ये मिक्स है, ठीक है। ऐसे ही आगे आता है दशमलव भिन्न। जब दशमलव भिन्न पर जाएंगे तो हम दशमलव के प्रकार भी यहाँ पढ़ रहे होंगे। तो पहले हम डिस्कस कर लेते पूरा पूरा अपने टॉपिक भिन्न को और उसके क्वेश्चंस कैसे आएंगे एग्जाम में, कैसे कैसे क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे और क्या कॉन्सेप्ट हमारे क्लियर होना चाहिए ताकि हम सारे के सारे क्वेश्चंस लगा पाए। यकीन मानिए आपकी पढ़ाई का, आपकी पढ़ाई का उद्देश्य ये नहीं है कि जो मैंने सवाल आपको करवाए वो सवाल आपको आ गए। मेरे पढ़ाने का उद्देश्य ये है कि मैंने आपको 10 सवाल करवाए और आप 50 सवाल खुद से कर लो, जो आपने जीवन में सवाल देखा ही नहीं, जो प्रश्न आपने कभी देखा नहीं वो प्रश्न भी आप खुद से कर लो तो, तो मैंने पढ़ाया। अगर मैंने आपको 100 सवाल करवा दिए और वो 100 ही आपको आते हैं, बाकी कुछ नहीं आता है, तो आपका ये पढ़ाई नहीं, ये केवल एक रटन पद्धति होगी, आप रट रहे हो चीज़ों को। तो मेरा उद्देश्य हजारों या 100 सवाल करवाना नहीं होगा, मेरा उद्देश्य होगा कॉन्सेप्ट को क्लियर करना। अगर आप कॉन्सेप्ट को समझ गए तो यकीन मानिए कैसा भी घुमा फिरा के क्वेश्चन आपको मिल जाएगा, आप खुद ही कर लेंगे। ऐसे प्रश्न भी आप सॉल्व कर रहे होंगे जो आपने कभी देखे ही नहीं है, वो भी आप खुद ही क्रिएट कर रहे होंगे। तो हमारा उद्देश्य होगा कि हम कॉन्सेप्ट को क्लियर करें, चीज़ों को समझें, स्किप ना करें, कम कंटेंट पढ़ेंगे, कम क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, बट कॉन्सेप्ट क्लियर करेंगे। और उसके बाद आप चाहे जो क्वेश्चन प्रैक्टिस करो आपको दिक्कत नहीं आएगी। और उसमें हमने एक और सर्विस आपको दी है कि अगर आपको कभी भी कोई डाउट आता है तो आपका डाउट हमें भेजें, उसका एक हमने सीरीज अलग ही चला रहे हैं, उसमें डाउट ही सॉल्व होते हैं, ठीक है। चलिए, तो सबसे पहला सवाल बहुत ही अच्छा सवाल है चीज़ों को समझने के लिए, ठीक है। और ऐसे सवाल भी आपको एग्जाम में देखने को मिल जाते हैं। मैंने यहाँ पर लिखा है कि रामायण की एक बुक है, रामायण है, और रामायण का मैंने एक बटा दो भाग पढ़ लिया। मैंने पढ़ा एक बटे दो भाग और एक बटे चार भाग मेरी बेटी ने पढ़ा है, और अभी भी रामायण के कितना भाग बाकी है, ठीक है। तो ये जो भाग वाली कहानी इसको समझते हैं, ठीक है। अब रामायण का कितना भाग अभी भी बाकी है, तो मैंने कितना पढ़ लिया है, मैंने पढ़ा है सर एक बटे दो भाग, रामायण का एक बटे दो भाग मैंने पढ़ लिया, ठीक है। और मेरी बेटी जो है उसने भी रामायण पढ़ी है और उसने पढ़ी है रामायण का एक बटे चार भाग। तो समझने वाली बात यह है कि जो रामायण थी उस रामायण का एक बटे दो भाग मैंने पढ़ा है। इस बात को समझिए। सपोज मान लो कि ये हमारे पास बुक है और ये रामायण ही है, तो मैंने जब पढ़ा था तो मैंने क्या किया, मैंने इस पूरी बुक के ये जो नीचे नंबर लिखा है दो, दो पार्ट किए, ठीक है। मैंने इस पूरी बुक के कितने पार्ट किए, दो। मैंने दो पार्ट में इसको डिवाइड किया। अब दो पार्ट में आधे आधे पन्ने मैंने बांट लिए। इन दो पार्ट में से मैं एक पार्ट ये पढ़ चुका हूं, मैंने ये एक वाला पार्ट पढ़ लिया और एक पार्ट मेरा रह गया। इसका मतलब मैं कह सकता हूं कि दो हिस्सों में से मैंने एक हिस्सा पढ़ लिया, एक पार्ट में पढ़ चुका हूं। तो आपको समझना ये है कि इस फ्रैक्शन का मतलब क्या होता है। ये एक बटा दो पढ़ने का क्या मतलब हुआ, एक बटा दो पढ़ने का मतलब हुआ कि अगर मैं बुक के कुल पार्ट अगर मैं रामायण के कुल पार्ट दो मानता हूँ, अगर मैं दो पार्ट मानता हूँ तो मैं इसे एक पार्ट पढ़ चुका हूँ। एक पार्ट क्या कर चुका हूँ? पढ़ चुका हूँ, इसका ये मतलब होता है, ठीक है? इसका ये मतलब होता है। अब मेरी बेटी ने क्या किया है? मेरी बेटी ने भी वही रामायण की बुक उठाई, सेम टू सेम, बट उसने क्या किया, उसने इस रामायण के कितने हिस्से कर लिए? चार हिस्से कर लिए। उसने इसको चार पार्ट में डिवाइड कर लिया इस तरीके से, ठीक है? ये एक पार्ट हो गया, दो पार्ट हो गया, तीन पार्ट, ऐसे चार टुकड़ों में डिवाइड कर लिया, ठीक है? दिख रहे हैं आपको चार टुकड़े ये, ठीक है? तो इन चार टुकड़ों में से उसने केवल क्या किया, एक ही टुकड़ा पड़ा है, बाकी के तीन हिस्से अभी भी बाकी हैं, बाकी के तीन हिस्से अभी भी बाकी हैं। तो इसके हिसाब से क्या है, इसने रामायण के कुल पार्ट कितने किए हैं? चार, और उसमें से पढ़ा कितना पार्ट है? एक, एक पढ़ा। तो आप मेरी बात को समझो, हम इन दोनों चीजों को तभी रिलेट कर पाएंगे जब हम दोनों ने, मैंने और मेरी बेटी ने, हम दोनों ने उस बुक के सेम पार्ट किए हों। अब यहाँ डिस्प्यूट क्यों रहा है, दिक्कत क्यों आ रही है, क्योंकि मैंने उस बुक के दो पार्ट माने हैं और मेरी बेटी ने चार पार्ट माने हैं। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, ये जो दो पार्ट और चार पार्ट है इसको बराबर करेंगे। और ये बराबर करने वाली कहानी आप सभी के लिए कोई नई कहानी नहीं है, यकीन मानिए। आपको अगर एक ऐसा सवाल दिया जाए one by two plus one by four, ठीक है, one by two plus one by four, तो आप सभी को ये पता है कि आप इसको कैसे सॉल्व करते थे। आप एलसीएम लेते थे, किसका, दो और चार का, और यहाँ पर चार आ रहा था। तो ये जो एलसीएम लेते हैं ना, ये एलसीएम होता ही इसलिए कि कोई दो नंबर हो उनको हम इक्वल बना पाए, कोई दो नंबर हो उनको हम इक्वल बना पाए। तो हमने क्या किया, दो से मल्टीप्लाई यहाँ भी कर दिया और दो से यहाँ भी कर दिया, तो ये आपका हो गया दो बटे चार और ये आपका हो गया एक बटे चार, दो बटे चार और एक बटे चार। अब आप देखेंगे कि ये और ये इक्वल पार्ट हो गए, मतलब कि चार पार्ट अगर बुक के करते तो उसमें से मैं दो पढ़ चुका होता, ठीक है। तो सबसे पहला उद्देश्य होगा कि हम इनको इक्वल करें। इस दो को इस चार को इक्वल कैसे कर सकते हैं, तो सभी को पता है सर दो और चार का एलसीएम चार आएगा, तो ये तो चार ऑलरेडी है ही, इसको चार बनाना है तो यहाँ दो से मल्टीप्लाई कर दो, यहाँ भी दो से मल्टीप्लाई कर दो। तो मैं, मैंने जो एक बटा दो हिस्सा पढ़ा था उसी को मैं लिखूंगा एक बटा दो, एक बटा सॉरी दो बटे चार। कहने का मतलब कि मैंने दो बटे चार पढ़ा। देखिएगा मेरी बात को ध्यान समझिएगा, दो बटा चार और एक बटा दो दोनों एक ही वैल्यू है, बट मैंने इसको अगर मैं सिंप्लीफाई करूंगा दो से डिवाइड करेंगे तो वही आएगा, बट लिखने का तरीका बदल दिया है। अब मैं बुक के चार पार्ट मान रहा हूं, अब मैं रामायण के चार हिस्से मानता हूं और उसमें से दो हिस्से मैं पढ़ चुका हूं, चार में से दो मैं पढ़ चुका हूं, चार में से एक मेरी बेटी पढ़ चुकी है। तो आप खुद सोचिए कि टोटल बुक रामायण के हम दोनों ने चार टुकड़े किए हैं और उसमें से दो टुकड़े मैंने पढ़े हैं और एक टुकड़ा मेरी बेटी ने पढ़ा है, तो सोचो कितना टुकड़ा बाकी बचा। तो सॉल्यूशन यहाँ था ही नहीं। अगर आपका कॉन्सेप्ट क्लियर है ना तो आप इसका आंसर ओरली देते, बट होना चाहिए कॉन्सेप्ट क्लियर। तो अब आपको क्लियर हो गया कि जो मैंने पढ़ा है वो कितना पढ़ा है। मैंने पढ़े हैं सर दो हिस्से। फाइनली अगर हम चीज़ों में देखें तो मैंने दो हिस्से पढ़े हैं बुक के और मेरी बेटी ने एक हिस्सा पढ़ा है, तो टोटल हम तीन हिस्से पढ़ चुके हैं। कितने में से? चार में से। अब आप सोचो ये क्या है, ये पढ़ा हुआ है।
तीन बटे चार हिस्से हम पढ़ चुके तो मैं इसको ऐसे लिखता हूँ, हमने जो पढ़ा वो कितना पढ़ा है दोनों ने मिलके? तीन बटे चार, मतलब बुक के चार हिस्से कर लिए हमने, रामायण के चार हिस्से किए, उसमें से तीन पढ़े हैं, तो ये पढ़ा हुआ है। तो आप खुद सोचो बाकी भाग कितना होगा। सर चार में से तीन पार्ट हम पढ़ चुके, तो एक जो है वो बचा हुआ है, एक पार्ट बचा है कितने में से? चार में से। तो ये आपका हो गया आंसर। मैं ये कह रहा हूँ कि इसका इतना सॉल्यूशन नहीं है सर, इतना नहीं है, बट आप चूंकि शुरुआती दौर में सीखने को आए हैं तो आपको चीज़ों को समझना पड़ेगा। अगर आपको क्लियर हुआ है तो ठीक है, अदरवाइज एक बार रिपीट करो पूरी चीज़ों को मैं क्या बोला हूँ, आपको कॉन्सेप्ट क्लियर होगा तो बड़े से बड़ा सवाल आप टच कर जाओगे। तो इसका आंसर आपका आ गया कितना, एक बटे चार। ठहरो, टेंशन ना लो, और भी दो तीन सवाल ऐसे आएंगे जिसमें आप चीज़ों को क्लियर कर रहे होंगे। इस सवाल में क्या समझा हमने, मैंने एक बटा दो, एक बटा दो को मैंने क्या मान लिया, मैंने इसको लिख लिया दो बटे चार। बुक के अगर चार टुकड़े हो तो मैं दो पढ़ चुका हूं, अगर दो टुकड़े हैं तो एक पढ़ चुका हूं। दो बटा चार मैंने पढ़ा, एक बटा चार मेरी बेटी ने पढ़ा। सोचो चार में से दो मैं पढ़ लिया हूँ, चार में से एक, दोनों ने चार में से ही पढ़ा है। इसका मतलब टोटल देखा जाए तो चार में से हमने कितना पढ़ लिया है, तीन हमने पढ़ लिया है, तो बचा कितना, एक बटे चार। क्लियर यहां तक, एक बटे चार हिस्सा अभी भी बचा हुआ है। आगे बढ़ते हैं, आगे डिस्कस करते हैं। अगला सवाल बहुत ही अच्छा है, आप चीजों को समझें। देखिए फिर से वही है, कुछ भी चेंज नहीं हुआ है, अभी भी मैंने वही किया है कि एक बटा दो भाग मैंने पढ़ा है, एक बटा चार भाग मेरी बेटी ने पढ़ा है। इसका मतलब अभी भी कितना बाकी है, एक बटा चार। एक बटा दो मैंने भाग पढ़ लिया है, एक बटा चार भाग मेरी बेटी ने पढ़ा है, पर ये चूंकि इक्वल नहीं है तो हमने इसको इक्वल किया, इसमें दो से गुणा किया, इसमें भी दो से गुणा किया, तो ये हो गया दो बटे चार। मतलब चार में से दो हिस्से मैंने पढ़े हैं और एक बटा चार मेरी बेटी ने पढ़ा है, तो कितना पढ़ लिया हमने कुल दोनों ने मिला के, हम दोनों ने तीन बटे चार भाग पढ़ लिया है। इसका मतलब अभी भी बाकी कितना है, एक बटे चार, ये हम पढ़ चुके हैं और एक बटे चार क्या है, बाकी है। अब आपको समझना क्या है, समझना ये है कि ये क्या कह रहा है, थोड़ा सा बस एक माइनर सा इसमें चेंजेस आ गया है। यदि रामायण में कुल चार हजार पन्ने हों, सोचो पन्ने चार हजार हैं, पर मैंने रामायण के कितने टुकड़े किए हैं, चार। वो चार टुकड़े ही, वो चार पार्ट ही चार हजार के बराबर है, तो सोचो एक पार्ट कितने का होगा, एक हजार का, दो पार्ट दो हजार के। तो आपको यहाँ ये समझना है कि सर जो चार पार्ट है, मेरे लिए जो चार पार्ट है, हमने क्या क्या पन्ने नहीं गिने, हमने उसको चार पार्ट में डिवाइड कर लिया। तो जो चार पार्ट है वो चार पार्ट मिलाकर टोटल कितने पन्ने हो रहे हैं, चार हजार पन्ने हो रहे हैं। आप खुद सोचें कि वो चार पार्ट मिलाकर चार हजार पन्ने हो रहे हैं, तो एक पार्ट का मतलब कितना हो जाएगा, चार एकम चार से डिवाइड किया तो एक पार्ट जो आपका आया वो कितना आ गया, एक पार्ट मतलब चार से इसको भी डिवाइड किया तो एक हजार पन्ने।
ठीक है, एक हज़ार पन्ने का एक पार्ट हो गया। अब आपसे पूछा क्या है, बताओ अभी भी रामायण के कितने पन्ने पढ़ना बाकी है? तो यार बेटा बाकी कितना है, एक ही पार्ट तो बाकी है, चार में से एक पार्ट बाकी है, तो यही तो आपके पन्ने हुए बाकी, ठीक है, यही तो बाकी पन्ने हुए। अब आप खुद सोचो, एक पार्ट का मतलब एक हज़ार होता है, तो मैंने कितने पार्ट पढ़े, दो, दो में से एक पढ़ा है, पर चार में से दो पढ़े हैं, और हमने चार पार्ट माने हैं, इसको नेग्लेक्ट कर देना आप, ठीक है, हमने इसको चार मान लिया है। तो मैंने दो हज़ार पन्ने पढ़े, एक हज़ार मेरी बेटी ने पढ़े, तो इसका मतलब एक हज़ार अभी भी बाकी है। तो इस मेथड को बोलते हैं यूनिटरी। और यकीन मानिए ये मेथड जो है यूनिटरी, ये वाला जो हमने किया, चार का मतलब चार हज़ार है, इसको बोलते हैं यूनिटरी मेथड। अगर आप ये मेथड सीख जाते हैं तो दुनिया के किसी भी टीचर से आप पढ़िए, बड़े से बड़े टीचर से maths पढ़ लेना, आपको चीज़ें समझ में आएगी ही आएगी। आपका लेवल उनके सामने अब जीरो नहीं रहेगा। जो टीचर आपसे ये कहते रहते हैं कि तुम्हारा लेवल इतना भी नहीं कि आप ये कर पाओ, अब आप दुनिया के किसी भी टीचर से अगर ऑनलाइन ऑफलाइन कहीं भी पढ़ते हैं तो आपको चीज़ें समझ में आएगी ही आएगी, कहीं नहीं जाएगी। पर यकीन मानिए कि आपको कहीं और पढ़ने की रिक्वायरमेंट भी नहीं है, क्योंकि मैं पूरा कोर्स आपको इतने लेवल पर, इतने जीरो लेवल से इतने हीरो लेवल तक करवाऊंगा कि आपको दिक्कत नहीं आएगी, आप खुद ही एक टीचर बन चुके होंगे, तो टीचर की रिक्वायरमेंट आपको रहेगी ही नहीं। तो यूनिटरी मेथड का जो चैप्टर टू हमारा अध्याय दो हम शुरू करेंगे, उस अध्याय दो में यही चीजें होंगी कि कैसे यूनिटरी मेथड अप्लाई करते हैं और कैसे जल्दी आंसर लाते हैं, तुरंत ओरली कैसे आंसर ला सकते हैं, हमें इतना भी ना करना पड़े और हमारा आंसर आ जाए। तो उसके लिए हमारा एक पूरा चैप्टर है, वो हम डिस्कस करेंगे। फिलहाल के लिए आपको ये चीजें कवर हो गई होगी। तो आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल देखो, बहुत ही अच्छा इंटरेस्टिंग सवाल है। आपकी class में तीन बटे छात्र तीन बटे सात छात्र एब्सेंट है। अब एक बात को और समझना, जो एब्सेंट है, जो बच्चे आज class में नहीं आए, उसका दिया है आपको पार्ट फ्रैक्शन बटे में दिया हुआ है। कहने का मतलब यह है कि जो बटे वाली वैल्यू होती है ना, वो होती है कुल। कुल अगर सात हैं तो इसका मतलब प्रेजेंट कितने, एब्सेंट कितने हैं, तीन। आप खुद सोचो, बटे में जो नंबर लिखा होता है वो होता है कुल। या फिर जब हम आगे पढ़ रहे होंगे तो ये जो बटे वाला, जब भी हम न्यूमरेटर लिखते हैं ऊपर और नीचे लिखते हैं डिनोमिनेटर, तो ये जो नीचे वाला नंबर है, हर अंश ऊपर वाला होता है और नीचे वाला होता है हर, तो जो हर होता है ये हमेशा कुल होता है। इसी को हम वास्तविक कहते हैं, है ना। जब हमें कहीं जरूरत पड़ेगी कि एक वास्तविक संख्या, तो हम उसको वास्तविक भी मानेंगे, इसी को हम हंड्रेड परसेंट भी मानते हैं। क्यों हंड्रेड परसेंट मानते हैं? तो आप खुद बताना, सोचना थोड़ा सा, क्या ऐसा ही था? आप जब स्कूल में पढ़ रहे थे, आप जब नाइन टेंथ में पढ़ रहे थे या इलेवन ट्वेल्थ में पढ़ रहे थे, जब आपका एग्जाम हो रहा था या टेस्ट हो रहा था स्कूल में, और जब टेस्ट आपका रिजल्ट आता था तो आपको कॉपी दिखाई जाती थी टीचर के द्वारा। तो कॉपी मान लीजिए आपका टेस्ट जो था वो पच्चीस नंबर का था, तो कुल अंक आपके कितने थे? पच्चीस। कुल अंक कितने थे पेपर के? पच्चीस। उसमें से आपने कितने पाए? मान लो आपके कितने नंबर आए सर? तीन नंबर आए। तो ये जो तीन नंबर हैं, आप क्या समझते हो, ये आपके प्राप्तांक है। मैम ऐसे आपको लिख के देखते थे प्राप्तांक, मैम आपको ऐसे लिख के देते थे प्राप्तांक। प्राप्तांक that means क्या कि ये आपके प्राप्तांक है और ये टोटल है। तो मैं कुछ नया नहीं बता रहा हूँ, ये सब वही चीजें हैं। मैं कह रहा हूं कि अगर उसने एब्सेंट बोला है तो ये एब्सेंट है और ये टोटल है। सात में से तीन एब्सेंट है, तो यार बेटा खुद ही सोचो ना, खुद ही सोचो, प्राप्तांक रहने देते हैं इसको, पीडीएफ मिल जाएगा। ये नोट्स आपको पीडीएफ फॉर्म में मिल जाएगा उड़ान डिजिटल के ऐप पर, बड़ा सीक्वेंस में, वहाँ वीडियो, इसका नोट्स, फिर टेस्ट, फिर दूसरी class उसका नोट्स उसका टेस्ट, फिर तीसरी class उसका नोट्स उसका टेस्ट, इस तरीके से आपको सारा कंटेंट अवेलेबल होगा, ठीक है। तो ये आपके पास हो गया। अब आप सोचो कि खुद ही सोचो, एब्सेंट तीन है कितने में से, सात में से, तो प्रेजेंट कितने हो गए, प्रेजेंट कितने हो गए, आप खुद ही लिख दोगे सर चार प्रेजेंट होंगे, कितने में से, सात में से। सोचने वाली बात ही नहीं है। अब वो कह रहा है अभी कक्षा में 105 छात्र हैं, अभी 105 छात्र हैं मतलब प्रेजेंट हैं, पर हमारे हिसाब से कक्षा में कितने हैं, चार हैं। तो यूनिटरी फिर से लगाएंगे, सर जो चार हम मान रहे हैं ना, प्रेजेंट हम चार मान रहे हैं, पर प्रश्न में बोल रहा है ये 105 है, चार की जगह पे प्रश्न में कितना दे रहा है, 105 दे रहा है, चार की जगह पे 105 दे रहा है, तो कितने छात्र एब्सेंट हैं हमसे ये पूछा, ये तीन का वैल्यू बताओ, छात्र कितने एब्सेंट हैं, तो सर चार का मतलब हो गया 105, तो हमसे पूछा है तीन का मतलब, ठीक है, हमसे पूछा है तीन का मतलब। एक काम करो, यहां पर आप 105 की जगह 104 कर लो, कैलकुलेशन में आसानी होगी, हम कॉन्सेप्ट समझ रहे कैलकुलेशन नहीं। मान लीजिए 104 छात्र हैं, कितने हैं, 104, तो 104 छात्र प्रेजेंट हैं, कितने में से, इसको ऐसे लिखेंगे, जो हम चार मानते हैं ना उसका वैल्यू 104 है संख्या में, हम जिसको चार मानते हैं उसका वैल्यू 104 है। और ये मैं आपको पढ़ाऊंगा यूनिटरी मेथड में, फिलहाल आपको ये समझना है कि चार का, चलो ऐसे लिख देते हैं यार, चार का जो वैल्यू है वो संख्या में कितना है, 104 है। तो हमें क्या निकालना है, हमें निकालना है तीन का वैल्यू, तो तीन का वैल्यू क्या होगा यही हमें पता करना है। इसका वैल्यू निकालना है तो आप आराम से निकाल सकते हो, क्रॉस मल्टीप्लाई कर लो, ठीक है भाई। चार का वैल्यू है, या फिर वैसे कर लो ना, चार से काटेंगे इसको तो एक का वैल्यू कितना आ जाएगा, चार दो आठ बची दो, चार छः चौबीस, ठीक है। बट हमें एक का नहीं, हमें चाहिए एब्सेंट कितने हैं, एब्सेंट चाहिए, तो एब्सेंट है तीन, एब्सेंट है तीन, तो यहाँ भी तीन से गुणा कर लो और यहाँ भी तीन से गुणा कर दो, तो तीन का मतलब हो गया, तीन जो हमारे पास पार्ट में जो तीन है उसका मतलब हो गया बीस या साठ, छः या बहत्तर, अठहत्तर, ठीक है। तो यह आपका हो गया आंसर, अठहत्तर बच्चे एब्सेंट हैं और बाकी के बच्चे आए हैं, है ना। और प्रेजेंट कितने हैं, एक सौ चार, प्रेजेंट है एक सौ चार, अठहत्तर है एब्सेंट, और बाकी आप समझ सकते हो, टोटल करोगे तो टोटल भी आपको मिल जाएगा। सात का वैल्यू निकालना तो सात भी निकाल सकते हो। चलिए, तो ये भी आपको चीज कवर हो गई होगी। अब आगे बढ़ते हैं और बहुत ही बहुत प्यारा प्रश्न आपके सामने एक है, आप खुद समझें, आपको इस कैटेगरी से बाहर आना है। ये ये प्रश्न जो है, ये क्वेश्चन जो है आपके लिए बना है और आप जिस कैटेगरी में यहाँ बिलोंग कर रहे हैं आपके गांव में, इस कैटेगरी से आपको बाहर आना है, ठीक है। चलिए, तो पढ़ो अच्छे से और खुद एक बार ट्राई करो, वीडियो को पॉज कर लो, पहले खुद से ट्राई करो क्या हो रहा होगा, फिर आप वीडियो प्ले करके फिर समझना। चलिए, तो आपने देख लिया होगा वीडियो पॉज करके, अब अपन बढ़ते हैं। चलिए भैया, तो हम सॉल्यूशन स्टार्ट करते हैं इसका और समझते हैं। इसने कहा है कि आपके गांव में कुल लोगों का एक बटे तीन भाग नौकरी करते हैं। भाई नौकरी करने वाले कितने हैं, तो नौकरी वाले हैं एक बटे तीन, ठीक है। और व्यापार वाले कितने लोग हैं सर, व्यापार करने वाले लोगों की संख्या है एक बटे चार। ऐसे ही अगर हम देखें तो और कौन हो गए, एक बटे चार भाग व्यापार, एक बटे चार भाग खेती भी करता है। खेती वाले भी हैं एक बटे चार, खेती करने वाले भी कितने हैं? एक बटे चार। तो पूछा है आपकी संख्या क्या है? आप जैसे लोग जो गाँव में भरे हैं, आप जैसे कितने हैं, आप जैसे का कितना हिस्सा है अभी भी, मतलब बेरोजगार। आप समझ चुके हैं चीजों को। मैंने ये कहा था कि ये जो बट्टे में लिखा होता है ना, ये कुल होता है। तो यार गाँव की कुल संख्या या तो तीन होगी या तो चार होगी, दोनों थोड़ी ना हो सकती, तीन भी हो और चार भी हो सके संभव है। तो आपका सबसे पहला काम होगा इस तीन को और इस चार को बराबर करना, ठीक है। इस तीन को और इस चार को क्या करना, बराबर करना। सबसे पहला काम जो आपका है वो क्या है, इस तीन को और इस चार को बराबर करना। थोड़ा सा मैं आपको इसके सीक्वेंस को बेहतर जमाने की कोशिश करूँगा ताकि आप चीज़ों को और बेहतर तरीके से समझ पाएँ, ठीक है। ये एक बटे चार, चलो वापस से लिख देते हैं यार, है ना। <clears throat> मैं केवल सीक्वेंस बेहतर चाहूंगा ताकि आप चीज़ों को समझ पाएँ बेहतर। देखो चार टाइप के लोग हैं यहाँ पर, एक तो नौकरी वाले हैं, एक व्यापार वाले हैं और एक आपके पास हैं खेती वाले, और लास्ट जो हिस्सा बचा वो आपका बचा, आप जैसे लोग। आप पार्टी नहीं बोल रहा हूं, आप जैसे बोल रहा हूं, ठीक है। तो नौकरी वाले हो गए एक बटा तीन, ये एक बटा चार और ये भी एक बटा चार। आपको मैंने ये कहा था कि भाई टोटल हमेशा क्या होता है, इक्वल होता है। नीचे वाला नंबर क्या होता है, कुल होता है। जरा देखो इधर भी क्या लिखा है हमने, जो कुल होता है वो नीचे वाला, ये देखो ये क्या होता है, ये हमेशा कुल होता है, यही वास्तविक होता है, यही हंड्रेड परसेंट होता है। तो हंड्रेड परसेंट वैल्यू अलग अलग थोड़ी ना हो सकती है। इसका मतलब यहाँ तीन है और यहाँ चार है, ऐसा नहीं होना था। तो इसको बराबर करना है। बराबर कैसे करेंगे सर, तीन को और चार को बराबर करना है, या तो इसको चार बना लो, या तो इसको, या तो इसको चार बनाओ या इसको तीन बनाओ। तो ऐसे नहीं होगा। आप क्या करोगे, तीन और चार का क्या लोगे, एलसीएम लोगे। क्या लोगे, एलसीएम। अगर आपको एलसीएम नहीं निकालते आता तो पेशेंस रखो, हम एक टॉपिक पढ़ेंगे। फिलहाल मैं लिख रहा हूं इसका जो एलसीएम आएगा बारह आएगा। कहने का मतलब है कि हम इसको भी बारह बनाएंगे और इनको भी बारह बनाएंगे। अब आप खुद बताओ यार कि इसको बारह करने के लिए क्या करें, तीन से गुणा यहाँ भी करेंगे, तीन से यहाँ भी करना पड़ेगा, सॉरी चार से गुणा यहाँ भी करेंगे अपन। ये एक बटा तीन है, इसको हमें बनाना है बारह, तो चार से गुणा ऊपर करेंगे और चार से नीचे भी, तो देखो ये हो जाएगा बारह। इसको बारह बनाने के लिए क्या करना पड़ेगा, तीन से गुणा, तीन से यहाँ भी और तीन से यहाँ भी, देखो ये भी हो जाएगा बारह। इसको बारह बनाने के लिए यहाँ भी तीन से गुणा और यहाँ भी तीन से गुणा। अब आप खुद सोचो ये नंबर क्या हो चुके हैं, ये हो गया चार बटे बारह, ये हो गया तीन बटे बारह और ये हो गया आपका तीन बटे बारह। अब आप खुद सोचो कि गांव में मान लो टोटल बारह लोग हैं या बारह जनसंख्या है, बारह लाख हो सकता है, बारह हजार भी हो सकता है, बारह पार्ट भी हो सकता है। तो गांव में जो जनसंख्या है उसको हमने बारह पार्ट में डिवाइड कर दिया है और बारह में से चार पार्ट जो है नौकरी करते हैं, तीन पार्ट व्यापार करते हैं और तीन पार्ट खेती करते हैं। तो इसका मतलब तीन तीन छह और चार दस पार्ट टोटल काम काज वाले लोग हैं। कितने में से, बारह में से। तो आप खुद ही सोचो कि टोटल दस पार्ट हैं, दस भाग है लोगों का जो कि काम काज कर रहा है, काम काज कर रहा है। तो बेरोजगारों की संख्या कितनी होगी, दो बटे बारह। चाहो तो इसको सिंप्लीफाई करके आप एक बटा छह भी लिख सकते हो। ये आपका आंसर हो गया कि हम जैसे लोगों की संख्या जो है वो एक बटे बारह है, हम जैसे लोगों की संख्या एक बटे बारह है। चलिए आगे डिस्कस करते हैं, नेक्स्ट देखिएगा।
तो यहाँ पर थोड़ा सा और चीज़ों को हम समझते हैं, क्योंकि अब हमें fraction समझ में आ गया है, हमें ये समझ आ गया कि न्यूमरेटर क्या होता है और डिनोमिनेटर क्या होता है। इसको हिंदी में अंश और इसको हर कहते हैं। तो आपको ये चीज़ बेहतर कवर हो गई है कि अंश क्या है और हर क्या है। अंश मतलब जिसकी बात हम कर रहे हैं। जैसे मान लो मैंने बोला कि class में प्रेजेंट इतने बच्चे हैं, तो इसका मतलब हम प्रेजेंट जो लिखेंगे वो अंश की जगह लिखेंगे, जिसकी हम बात कर रहे हैं, है ना, उसको ऊपर लिखते हैं। जिसकी बात हो रही है उसको ऊपर लिखते हैं। और जो कुल होता है, कुल जिसमें से हो रही है, कुल वो यहाँ होता है, जिसमें से, किसमें से, किसकी बात हो रही है, जिसमें से, ठीक है। तो अब आपको ये लैंग्वेज समझ में आ गई होगी। ये लैंग्वेज बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है, बस मेरी लैंग्वेज ऐसी होगी कि आप चीज़ों को बेहतर समझ पाओ, ठीक है। अब हम एक बात और समझते हैं, मेरी बात को बड़े ध्यान से समझना यार दोस्त। अगर मैं एक बटा दो माइनस एक बटा तीन करता हूं तो बताओ जरा आंसर क्या आएगा, है ना। तो आप क्या करोगे, एलसीएम लोगे, एलसीएम कितना आएगा, तीन दो छः, ठीक है। फिर इसमें इसका भाग दोगे तो दो कट जाएगा, तो यहाँ आएगा तीन माइनस दो, तो ये आपका हो गया एक बटा दो गुणा तीन। तो बस मैं ये कहना चाह रहा हूँ आपसे, मैं बस इतना कहना चाह रहा हूँ कि आपको यही ध्यान में रखना है कि हम इसको, हम इसको, इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं, एक बटा दो माइनस एक बटा तीन, इसको हम ऐसा भी लिख सकते हैं। आपको ये ध्यान रखना है, fraction को आपको समझना है कि कहीं अगर ऐसा लिखा है, कहीं अगर ऐसा लिखा है तो आपके दिमाग में ये चीज़ आ जानी चाहिए कि कोई दो चीज़ें जो माइनस हो रही है, ठीक है। ऐसे एक और नंबर ले लेते चलिए, मान लो मैंने लिख दिया, मैंने लिख दिया कि एक बटा नौ गुणा एक बटा नौ गुणा दस लिख दिया। चलो अब क्या करोगे, तो इसको हम लिख सकते हैं एक बटा नौ माइनस एक बटे दस, इसका आंसर यही आएगा। तो मैं ये कह रहा हूँ कि जब हमें पता है इसका आंसर यही आएगा, अभी हमने करके भी देख लिया, हो सकता है अब तक आपको नहीं पता था, पर अब पता है कि एक बटा नौ गुणा दस का जो वैल्यू होता है वो एक बटा नौ माइनस एक बटा दस के बराबर होता है। एक गुणा एक दो बटे तीन का जो वैल्यू होता है वो एक बटा दो माइनस एक बटे तीन के बराबर होता है, हाँ या ना। चलिए तो आपको इतना कवर हो गया। मैं क्या कहना चाह रहा हूँ, ये चीज़ जो मैं आपको समझाना चाह रहा था ये आपको कवर हो गई होगी। अब अपन डिस्कस करते हैं आगे, ठीक है। चलो डिस्कस करते हैं। अगर मान लो ये तो गैप था कि कितने का आपका नौ दस दो तीन, मतलब एक का गैप, पर मान लो एक बच्चे ने कहा कि सर कभी कभी ऐसा हो तो कि एक बटा तीन गुणा पाँच हो, अब दो का गैप आ गया, तो इसको हम क्या ऐसे लिख सकते हैं एक बटा तीन माइनस एक बटे पाँच? बिल्कुल भी नहीं, इसको हम बिल्कुल भी ऐसा नहीं लिख सकते। क्यों नहीं लिख सकते? क्योंकि अब यहाँ पर गैप दो का है, वहां पर गैप एक का था, तो फिर क्या लिख सकते हैं, तो समझते हैं। अगर मैं एक बटे तीन माइनस एक बटे पाँच को हल करता हूँ तो देखो क्या आता है, एलसीएम लेंगे तो तीन गुणा पाँच आएगा, फिर यहाँ पर पाँच आएगा और यहाँ पर तीन आएगा। बोलो आएगा कि नहीं आएगा, एक बार खुद करके देखो, ठीक है। आपने फिर सॉल्व किया तो आंसर कितना आया, दो बट्टे में तीन गुणा पाँच। तो ये जो वैल्यू है, ये जो वैल्यू है, ये दो बटे में तीन गुणा पाँच की, एक बटे तीन गुणा पाँच की नहीं। कहने का मतलब ये है कि अगर अगर इनका गेप एक का है तो यहाँ पर एक आएगा, ठीक है। अगर इनका गेप दो का है तो यहाँ पर दो आएगा, है ना। अगर इनका गेप मान लो यहाँ सात लिख दिया, माइनस एक बटा दस लिख दिया, तो आप खुद सोचो क्या आना चाहिए, तो यहाँ पर तीन बटे कितना आएगा, सात गुणा दस। आई बात समझ में? तो आप मुझे एक बात बताओ, अगर मैं बड़ा ध्यान से दिमाग पे प्रेशर डालना, अगर मैं ऐसे लिख दूं एक बटा पांच गुणा दस, तो बोलो मैं इसको माइनस में कैसे लिख सकता हूं, ठीक है, माइनस में कैसे लिख सकता हूं। तो आपको थोड़ा सा ये सोचना था कि सर यहाँ गेप पांच का है तो यहाँ पांच आना था, यहाँ पर पांच आना था। या फिर ऐसा करते हैं, एक दूसरा नंबर लेते हैं, मैंने लिया एक बटे सात गुणा ग्यारह, कितने का गेप आ रहा है यहाँ पर, चार का। कितने का गेप आ रहा है, चार का। अगर यहाँ चार होता, जैसे यहाँ पर तीन था, तीन बटे सात गुणा दस है तो हमने एक बटे सात माइनस एक बटे दस लिखा। दो बटे तीन गुणा पांच है, इसका गेप दो है और यहाँ भी दो है, तो हम इसको ऐसा लिख सकते हैं। इसका गेप चार है और यहाँ चार होता तो हम इसको ऐसे लिख सकते थे, कैसे, एक बटा सात माइनस एक बटे ग्यारह। पर ये कब लिख सकते थे, ये हम तभी लिख सकते थे ना जब इसका जो गेप है वो यहाँ भी होता। तो यार आप सोचो कि यहाँ पर मुझे चार चाहिए तो मैंने लिख लिया अपनी मर्जी से चार, चार ऊपर भी लिख दिया और चार नीचे भी लिख दिया। अब मैं इस चीज को क्या लिख सकता हूँ, ऐसे लिख सकता हूँ, पर ये बटे वाला चार रहेगा। कुछ बात समझ में ही आपकी, थोड़ा सा चीजों पे समझना क्योंकि ऐसे सवाल आते हैं और आप उलझ जाओगे, ठीक है। तो फाइनली कंक्लूजन क्या दे रहा हूं मैं, समझना। फाइनली जो हमारा कंक्लूजन निकला वो क्या निकला, फाइनली देखिएगा, अगर कहीं पर तुम्हें ऐसा दिखे एक बटा दो गुणा तीन, तो आप उसको लिख सकते हैं एक बटा दो माइनस एक बटा तीन, बोलो हाँ या ना। अगर कहीं पर आपको दिखे एक बटा तीन गुणा सात, तो गेप कितने का है, चार का, तो आप इसको करेंगे एक बटे चार, एक बटा तीन माइनस एक बटे सात, बरोबर है। ये जो गेप है ये बटे में लगा लेना बस, इसका गेप था यहाँ पर वन का, तो वन लगाने से मतलब ही नहीं है, वन बाय वन, ठीक है। तीसरा, अगर यहाँ पर लिखा हो एक बटे सात गुणा बारह, देखो कितने का गेप आ रहा है, पांच का, तो आप क्या लिखोगे, एक बटे पांच। अब आप इसको लिख सकते हो क्या, अब आप इसको लिख सकते हो एक बटे सात माइनस एक बटे बारह। पर ध्यान रहे अगर अगर वो पहले से ही यहाँ डिफरेंस लिख के दे दे, पांच यहाँ पर पहले से ही लिख के दे दे, तो फिर आपको पांच लगाने की रिक्वायरमेंट नहीं है, यहाँ पहले से ही पांच है, ये जो गेप है ये यहाँ है, तो फिर आप डायरेक्टली लिखोगे एक बटे सात माइनस एक बटे बारह। क्या आपको क्लियर हो गई चीजें? हो गई होगी, ठीक है। अब हम देखते हैं अपना ये सवाल जो एग्जाम में आता है और बच्चे यहाँ गलत कर देते। तो सोचो, तुम खुद समझ चुके हो, मैंने पहले ये खत्म कर दिया मैटर कि ये क्या है। इस नंबर को थोड़ा सा घूर के देखो, ये आपको नहीं दिख रहा गेप यहाँ पर एक का आ रहा है, यहाँ पर जो गेप आ रहा है वो एक का आ रहा है और यहाँ भी एक ही लिखा है। तो क्या मैं इसको लिख सकता हूँ one upon one minus one upon two.
ऐसे ही मैं इसको लिख सकता हूँ one upon two minus one upon three. ऐसे ही मैं इसको लिख सकता हूँ one upon three minus one upon four. ऐसे अपन चलते चलते जाएंगे और आखिरी में क्या लिखेंगे, one upon ten minus one upon eleven. अब आप खुद सोचो कि होगा क्या, इसका आंसर अगर हमें चाहिए तो क्या होगा। देखो ये माइनस का वन बाई टू, ये प्लस का, ये कट जाएगा, ये माइनस से ये प्लस कट जाएगा, ये माइनस से यहाँ वाला कट जाएगा और ऐसे ही ये भी कट जाएगा, क्योंकि यहाँ पर माइनस वन बाई टेन होगा जो कि इससे कट रहा होगा। तो कुल मिला के हमारे पास बचा क्या, हमारे पास बचा वन अपॉन वन, लास्ट में क्या बचा है वन अपॉन इलेवन। तो आपका जो आंसर आएगा वो कितना आएगा, अपॉन में इलेवन, और इलेवन में से वन माइनस होगा तो कितना आएगा टेन बाई इलेवन। कितना आ गया टेन बाई इलेवन, दस बटे ग्यारह, यही आपका आंसर। अब देखो कुछ लोग क्या करते हैं, इसके tricks से याद कर लेते हैं। अब वो tricks नहीं होती एक्चुअल में ना, आप लोग रट्टा मार लेते हो और गलत हो जाता है। tricks क्या होती है, कुछ लोग इसको जादुई ट्रिक करके बता देंगे कि शुरू का आप तो लिख लो ये वाला एक बटा एक और आखिरी का लिख लो बस, और उसको माइनस कर लो। तो यार जब इतना बता ही दिया तो इतना बताने में क्या दिक्कत थी कि बाकी कहाँ गया, ठीक है ना, बाकी कहाँ गया ये बताने में क्या प्रॉब्लम थी। तो आपका आंसर आ जाएगा दस बटे ग्यारह। चलिए आपको चीजें क्लियर हो गई होगी, तो अगला सवाल अपन देखते हैं। इससे बहुत सारे और भी सवाल हैं। अब मैं इनका आंसर डायरेक्टली लिख रहा हूँ। मुझे एक बात बताओ, अगर मैं ये लिखूंगा तो अब ट्रिक भी आपको समझ में आ गया, और बाकी कहाँ गया, बाकी माइनस हो गए, कट गए एक दूसरे से, ठीक है। तो क्या होगा कि इसको हम लिखेंगे, इसको क्या लिखेंगे, एक माइनस एक बटा दो, इसको हम लिखेंगे प्लस एक बटा दो माइनस एक बटा तीन। तो ये क्या होगा, कट जाएगा, मतलब बचेगा शुरू वाला और आखिरी वाला, बचेगा क्या, स्टार्टिंग वाला और आखिरी वाला। तो हम भी यही देखें ना कि सर ये सब कट जाएगा, बचेगा क्या, शुरू वाला और आखिरी वाला। मतलब हमारे पास जो आंसर होगा वो होगा one by one minus one by one hundred one, और इसको सॉल्व करोगे तो एलसीएम आएगा एक सौ एक और ऊपर आएगा सौ। क्या बात समझ में आ रही है? अब आप खुद सोचो और भी जल्दी आंसर ला सकते हो। क्या किया है, नीचे 101 आ रहा है, ऊपर एक कम आ रहा है, बस। तो आप खुद सोचो अगर यहाँ पर ये है तो इसका आंसर क्या होगा, सर नीचे यही वाला आएगा एन एन प्लस वन, और ऊपर इससे एक कम आएगा N N plus one minus one, ऊपर इससे एक कम आएगा। क्यों? क्योंकि देखो यहाँ 101 आया था तो यहाँ उससे एक कम आया था, तो यहाँ भी एक कम आएगा, बस इतनी सी बात है। चलिए यहाँ पर देखिएगा, यहाँ पर आपका चालू हुआ है चार पाँच पाँच छः छः सात, गैप ऊपर एक, इसमें गैप एक का, यहाँ भी एक है, तो अपॉन में आपको कुछ लगाने की रिक्वायरमेंट नहीं है। तो यहाँ पर भी क्या होगा आपका, ये सब कट जाएंगे तो बचेगा क्या, one by four minus one by forty. LCM लोगे तो कितना आएगा, चालीस। चार का भाग दोगे इसमें कितनी बार जाएगा, दस बार, है ना, तो ये हो गया दस, चालीस का भाग माइनस एक, तो ये आपका आंसर आएगा नौ बट्टे चालीस। तो थोड़ा सा समझने वाली बात क्या है कि हर बार ऐसा नहीं है कि सेम ही सेम चीजें आ जाएगी, ठीक है। देखो यहाँ पर नौ आ गया, ऊपर एक नहीं आया, क्या आ गया, नौ आ गया। गैप कितने का था, चार का था, इसलिए नौ आ गया। यहाँ पर गैप कितने का आ गया, चार का, और ऊपर चार नहीं है, बात को समझिएगा, मिस्टेक कर दी हमने। चलो सर, अरे एक का ही तो गैप था, ठीक है, एक का ही गैप था, सही था बिल्कुल, वेरी गुड, कोई दिक्कत नहीं है। एक बटा चार माइनस एक बटा चालीस, तो आपका जो आंसर आएगा वो कितना आ जाएगा, एलसीएम आ गया चालीस और यहाँ पर आ जाएगा आपका नौ। ठीक है, बरोबर है। आगे बढ़ते हैं, इसको देखिएगा, यहाँ पर आ रहा है डिफरेंस तीन का आ गया। अब आपको समझना पड़ेगा डिफरेंस कितने का आ गया, तीन का। तो इसको एक बार समझ लो पहले, है ना, डिफरेंस तीन का आ गया है। तो अब हमें क्या करना पड़ेगा, अब हमें इस सीरीज को, हमारे पास अगर यहाँ डिफरेंस तीन है तो हमें यहाँ भी तीन चाहिए, तो हम क्या करेंगे, इसको तीन से गुणा भी कर लेंगे और तीन से इसको दे देंगे भाग, बटे में भी तीन आ जाएगा। ठीक है, तीन से हमने इसको भाग भी दे दिया और तीन से गुणा भी कर दिया। इसका मतलब अब हमारा जो डेटा है वो ये है, तो ये एक बटा तीन तो यहाँ पर आएगा ही आएगा। अब हम इसको लिख सकते हैं, अगर इसका गैप तीन का है और यहाँ भी तीन है तो कोई दिक्कत नहीं। अब हम इसको एक बटा एक और एक बटे चार लिख सकते हैं, तो यह आपका आएगा एक बटा एक माइनस एक बटे चार, फिर प्लस आएगा एक बटे चार माइनस एक बटे सात, ऐसे ही ये चलता चला जाएगा और आखिरी वाला नंबर आपका आ जाएगा एक बटे सोलह। तो ये सब तो कर जाना है, बचेगा आपके पास क्या, एक बटा तीन माइनस एक बटे सोलह। इसको सॉल्व करेंगे तो एलसीएम आएगा कितना, सोलह तिया अड़तालीस, है ना, सोलह का गुणा यहाँ करेंगे तो सोलह एकम सोलह माइनस तीन, आंसर आपका कितना आ जाएगा पंद्रह बटे अड़तालीस। और ध्यान रहे ये बटे वाला तीन भी इसके साथ में, तो एक बटा तीन, तो एक बटा तीन और यहाँ पर आ जाएगा आपका पंद्रह बटे अड़तालीस, तो आप काट पीट के आंसर देंगे पाँच बटे अड़तालीस। क्या कहानी समझ में आ रही है, मैं क्या कहना चाह रहा हूँ? आंसर देंगे पाँच बटे अड़तालीस। आप आराम से करें, कोई जल्दबाजी नहीं। तो ये सारे सवालों की प्रैक्टिस आप खुद करें। यहाँ पर फिर आपको प्रैक्टिस करनी है। मैं एक बार फिर आपको रिकॉल करवा दूँ चीज़ों को, क्या करना है, एक बार फिर लास्ट में आपको रिकॉल करवा देता हूँ कि ऐसे सवालों में हमने क्या किया। हमने ये देखा कि अगर एक बटा नौ गुणा दस है तो मैं इसको लिख सकता हूँ एक बटा नौ माइनस एक बटा दस, कोई दिक्कत नहीं है। ये एक कॉन्सेप्ट आपको पता होना चाहिए। या फिर यहाँ पर लिखा है तीन बटे सात बट माइनस सात गुणा दस, तो आप सोचो यहाँ गैप तीन का और तीन यहाँ है तो कोई दिक्कत नहीं है। अगर तीन ऊपर है तो तो डायरेक्टली लिखोगे एक बटे सात गुणा माइनस एक बटे दस। पर कभी ऐसा हो जाए कि यहाँ तीन नहीं है, यहाँ एक है और नीचे गैप आ रहा है तीन का, तो यहाँ गैप तीन का आ रहा है, इसका मतलब हमें तीन ऊपर चाहिए। अगर यहाँ गैप तीन का आ रहा है तो हमें यहाँ तीन चाहिए, तो तीन क्यों लगाएंगे? अगर हम गणित में ऐसा कुछ करते हैं तो फिर डिवाइड भी करना पड़ेगा तीन से। तो इसको हम लिख सकते हैं एक बटा तीन। अब हम इस चीज को क्या लिखते हैं, एक बटे सात माइनस एक बटे दस, तो केवल एक्स्ट्रा आपको यह लगेगा। बात समझ में आ रही है? चलिए, तो ये आपका रहा पूरा कॉन्सेप्ट जो आपको चीजें कवर हुई होगी। तो ये था एकदम साधारण वाला भिन्न फ्रैक्शन, हमें भिन्न को समझना पड़ेगा। आगे डिस्कस करते हैं जो अगला आपका टाइप आ रहा है वो मिक्स्ड फ्रैक्शन। ये भी बहुत टफ सवाल है, यकीन मानिए मेरा एक स्टूडेंट है और उसने SSC GD का एग्जाम दिया था, उसका सिलेक्शन भी हो गया, मतलब उसकी नौकरी लग चुकी है, बट फिर भी उसे ये चीज़ नहीं पता थी। इसका मतलब यहाँ से चीज़ें क्लियर हो जाती है कि 99.9 परसेंट बच्चों से ये चीज़ क्लियर नहीं होगी, ये क्या है, ठीक है। अच्छा, इस सवाल में थोड़ा सा मैंने मिस्टेक किया है, इसको ऐसा ना लिख के आप ऐसा लिखें, दो सौ तिरपन माइनस तीन सौ सत्तावन अपॉन में तीन सौ उनसाठ। ये सवाल था जिसको आपको हल करके केवल आंसर देना था और नीचे चार उत्तर दिए थे ऐसे ही फॉर्म में, इसी तरीके से मिक्स्ड फ्रैक्शन के फॉर्म में ऐसे आंसर दिए थे। क्यों? क्योंकि आपके पास यहाँ फ्रैक्शन है तो वहां भी डेसिमल में आंसर नहीं आएगा, फ्रैक्शन में ही आएगा। तो बहुत सारे बच्चे क्या कर रहे थे, इसका मल्टीप्लाई करके इसको घटा रहे थे और फिर डिवाइड कर रहे थे। ऐसा नहीं होता है, ऐसे में आप उलझ जाओगे। आप मुझे एक बात बताओ, आप मुझे एक बात बताओ कि आपके घर में, आपके घर में पापा की तिजोरी में पच्चीस हजार रुपये पड़े हुए हैं और सारे नोट पाँच पाँच सौ रुपये के हैं। पच्चीस हजार रुपये पड़े हैं, सारे नोट पाँच पाँच सौ रुपये के हैं। तो आपके घर कोई अगर मजदूर आया जिसको हमें ढाई सौ रुपये या दो सौ रुपये देना है, कितने रुपये देना है? दो सौ। तिजोरी में कितने हैं? पच्चीस हजार, सारे नोट पाँच पाँच सौ के। मजदूर को कितना देना है? दो सौ। पापा ने आपको चाबी दी, बोला तिजोरी में से पैसे ले आओ, तो क्या बताओ आप पच्चीस हजार का गड्ढा उठा के ले आओगे? नहीं, बिल्कुल भी नहीं। आप क्या करोगे, उन पच्चीस हजार में से पाँच सौ का एक नोट खींचोगे। क्यों? क्योंकि ये पाँच सौ सफिशियंट है उस बंदे को दो सौ देने के लिए। आप पाँच सौ लेके आओगे, साढ़े चौबीस हजार तिजोरी में ही है, उसको आपने टच भी नहीं किया, ना उसमें कुछ प्लस किया ना माइनस, बस पाँच सौ उसमें से निकाले हैं। तो चौबीस हजार पाँच सौ अभी भी वहाँ है। आप गए पाँच सौ लेके पापा को दिए, पापा ने दो सौ उसको दे दिए, तीन सौ से वापस ले लिया, तीन सौ कहा कि वापस तिजोरी में रखा। तो आपने केवल क्या किया, चौबीस हजार पाँच सौ में तीन सौ और जोड़ दिए, तो आपके पास बचे कितने हैं? चौबीस हजार आठ सौ। I hope कि आपको कहानी समझ आई होगी, नहीं तो रिपीट करो मैंने क्या बोला है। अब वही कॉन्सेप्ट यहाँ लगाना है, समझना मेरी बात को। आप मुझे पहले तो ये बताएं कि आपकी तिजोरी में दो सौ तिरपन रुपए पड़े हैं, कितने पड़े हैं? दो सौ तिरपन। और जिस बंदे को हमें देना है, माइनस करना है, वो वैल्यू एक से भी छोटी है। क्यों छोटी है? क्योंकि तीन सौ उनसाठ का भाग तीन सौ सत्तावन में एक बार भी नहीं जा रहा है। तीन सौ उनसाठ का भाग तीन सौ सत्तावन में एक बार भी नहीं जा रहा है, एक बार भी ये डिवाइड नहीं हो रहा है। क्या आप इस बात को मान रहे हो? हाँ। तो इसका मतलब ये जो, ये जो वैल्यू है, ये वैल्यू लगभग लगभग जीरो पॉइंट समथिंग है। बोलो हाँ या ना? तो कहने का मतलब ये है कि मुझे दो सौ तिरपन में से, दो सौ तिरपन में से किसी को जीरो दशमलव समथिंग रुपए देना है। तो आपको जब दो सौ तिरपन में से किसी को एक रुपया भी नहीं देना, उससे भी कम देना है, तो क्यों ना इस दो सौ तिरपन में से हम केवल एक रुपया निकालें। दो सौ बावन रहने देते तिजोरी में, एक रुपया ले चलते हैं, वो दिया हमने पापा को, पापा ने दिया मजदूर को, उसने अपने जो पैसे थे वो काट लिए और बाकी हमें वापस देगा, तो हम कहाँ जाके रखेंगे? तिजोरी में। तो तिजोरी में अभी दो सौ बावन पड़े हुए हैं और यहां आप देखोगे तो तीन सौ उनसाठ एकम तीन सौ उनसाठ में से तीन सौ सत्तावन माइनस करेंगे, तीन सौ उनसाठ, तीन सौ साठ माइनस तीन सौ सत्तावन करोगे तो बचेगा दो, दो बटे तीन सौ उनसाठ, और ये आपका आ गया आंसर दो सौ बावन सही दो बटा तीन सौ उनसाठ। और ये आपका एग्जैक्ट आंसर जबकि दो स्टेप में आया, पर यहां आप लोगों ने क्या किया वो आप खुद सोचो कैसे करते आप। आप इसका और इसका गुणा करते पहले, फिर इसको माइनस करते, तो एक बड़ा सा नंबर आपके पास ऐसे आता।
फिर आप इसको डिवाइड करते और इसका इसमें भाग दो सौ बावन बार जाता और दो रिमेनिंग बचता। रिमाइंडर कितना बचता? दो। आप लिखते दो। ऐसा संभव ही नहीं है। इतना बड़ा कैलकुलेशन एग्जाम में या कहीं घर भी करोगे तो बहुत टाइम खराब करोगे, पॉसिबल ही नहीं हो पाएगा आपसे। तो आपको चीज़ों को समझना पड़ेगा। और समझना क्या था आप समझो, समझना क्या था, ये जो मिक्स्ड फ्रैक्शन है ना, इस मिक्स्ड फ्रैक्शन को आपको समझना है। मिक्स्ड फ्रैक्शन क्या होता है इसे आपको समझना है। आप ये सोचें कि ये जो दो सही एक बटा दो लिखा है, बोलो क्या लिखा है, दो सही एक बटा दो, two and one by two, इसका मतलब होता है दो प्लस एक बटा दो, दो और आधा, दो और आधा। तो नॉर्मली हमें क्या सिखाया स्कूल टीचर ने, हमें सिखाया कि ऐसा कहीं आए तो आप क्या करो, दो दो चार और एक पाँच, पाँच बटे दो लिखो। क्या लिखो, पाँच बटे दो लिखो। पर जो हमारे पापा जो अनपढ़ हैं, जो पढ़े लिखे नहीं है हमारे परिवार में कोई मेंबर, तो वो ऐसे कभी नहीं करता, वो इसको ऐसे ही मानता है, वो इसको ऐसे ही मानता है, ऐसे कभी नहीं मानता है। ये किताबों में होता है और ये रियल लाइफ में होता है। तो आप अगर रियल लाइफ फैक्ट पर जाओगे और वैसे कैलकुलेशन करोगे तो आपका आंसर जल्दी आएगा। कैसे, इसी के लिए अपन एक सवाल, एक प्रश्न देखते हैं अपना। जैसे मान लीजिए एक बैंकिंग का एग्जाम में एक सवाल आया था और बहुत सारे बच्चे उसको नहीं करके आए थे। ये बैंकिंग में एक एग्जाम में एक क्वेश्चन आया था, मैं लिख रहा हूँ, ग्यारह सही दो बटे पाँच प्लस एक सौ ग्यारह सही एक बटे पाँच plus triple one two by five, ऐसे ये एक सवाल है और इसको जोड़ना था केवल, और नीचे चार उत्तर दिए थे। तो सारे बच्चे दौड़ में लग गए, ग्यारह पंजे पचपन और दो सत्तावन बटे पाँच। फिर उसने इसका गुणा किया और इसका, तो ये कॉन्सेप्ट ही गलत था क्योंकि ये स्कूल वाला कॉन्सेप्ट था। पर किसी अनपढ़ आदमी को अगर ये सवाल दे देना तो वो क्या कहेगा कि देखो ये ग्यारह लिखा है और इतना है, ये एक सौ ग्यारह और इतना है, ये एक हजार एक सौ ग्यारह और इतना है। तो जो पहले पूरा पूरा नंबर है, जो इंटीजर है, जो कंप्लीट नंबर है, उनको तो जोड़ लो, जो बड़े नोट है, बंदे नोट, उनको तो अलग जोड़ो। आप बंदे नोट के साथ चिल्लर गिनोगे तो कोई सही तरीका हुआ क्या? आप खुद सोचो, आपके पास बहुत सारी चिल्लर है और बंदे नोट भी है, है ना। जैसे मंदिरों में चंदा आता है, वहां पर सारी नोट आते हैं, सारे प्रकार के नोट आपको दिखेंगे, कोई पचास का, पाँच सौ का चिल्लर। तो सबसे पहले वो क्या करते हैं, उनको अलग अलग करते हैं। पाँच सौ की नोट अलग, हजार की नोट अलग, बीस की नोट अलग, दस की अलग और चिल्लर अलग। और चिल्लर में भी डिफाइन करेंगे कि एक रुपये अलग, दो रुपये अलग। उससे क्या होगा, कैलकुलेशन में आसानी होगी। तो वो चिल्लर को मिक्स नहीं करते हैं, वो चिल्लर को अलग करते हैं। तो हम भी वही करेंगे, हम अलग करेंगे, जो कंप्लीट नंबर उनको अलग, एक हजार एक सौ ग्यारह रुपये अलग, एक सौ ग्यारह रुपये अलग और ग्यारह रुपये अलग, इनको अलग जोड़ो तो ये आपका आंसर आएगा कितना, बारह सौ तैंतीस। इतने रुपए तो इकट्ठे हो गए। अब बचा क्या, चिल्लर। तो चिल्लर कितनी थी सर, दो बटे पाँच की एक चिल्लर थी, एक बटे पाँच की एक चिल्लर थी, एक दो बटे पाँच की एक चिल्लर थी। जब हमने देखा तो ये तो हो गया सर पाँच बटे पाँच, और पाँच बटे पाँच का मतलब हो गया एक रुपया बन रहा है। इस छोटे छोटे चिल्लर अमाउंट से केवल एक रुपया बन रहा है। तो टोटल अगर जोड़ने पर देखा जाए तो आपका आंसर आना था बारह सौ चौंतीस और ये आपका सही आंसर। पर आप लोग क्या करते हो, आप लोग हो सकता है बहुत टैलेंटेड हो तो आप सही तरीका लगा रहे हो, बट यकीन मानिए 99% बच्चे ऐसा नहीं करते हैं। वो कैसे करते हैं, वो ऐसे करते हैं, ग्यारह पंजे पचपन और दो कितना हो गया, सत्तावन बटे दो। फिर लिखेगा पाँच सौ पचपन और एक पाँच सौ छप्पन, पाँच सौ छप्पन बटे पाँच, और यहाँ भी पाँच है, फिर यहाँ पर लिखेगा पाँच हज़ार पाँच सौ सत्तावन बटे पाँच, फिर वो एलसीएम लेगा पाँच, फिर इनको जोड़ेगा, फिर पाँच से डिवाइड करेगा और फिर बारह सौ चौंतीस लाएगा, जो कि संभव तो है बट बहुत ही लेंदी है, आप खुद सोचो। तो आप गलत डायरेक्शन में जा रहे थे, मतलब हम ये नहीं समझ पा रहे थे कि मिक्स्ड फ्रैक्शन का मतलब क्या होता है। अगर आप ये समझ जाते तो दिक्कत नहीं आती, आप कैलकुलेशन कर लेते। इसका मतलब होता है ग्यारह है प्लस में दो बटे पाँच अलग से है, तो इसको अलग जोड़ो, इसको अलग जोड़ो। बात समझ में आ रही है? तो यही चीज मैंने यहाँ भी अप्लाई की, आप खुद सोचो, यही चीज मैंने यहाँ पे अप्लाई किया। अगर ये बड़ा नंबर है, चलो वहां तो छोटे नंबर थे तो आपने गुणा कर भी लिया, आप इसका गुणा करने में आपकी हालत खराब हो जाएगी, और चलो गुणा कर भी लिया तो फिर माइनस करके डिवाइड करने में और हालत खराब हो जाएगी, जो संभव ही नहीं हो पाएगा, आपको छोड़ के आना पड़ेगा। तो I hope कि आपको मैं क्या समझाना चाह रहा हूँ, जो कॉन्सेप्ट क्लियर करना चाह रहा हूँ वो आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। अगर समझ में आया तो कमेंट में लिखना हाँ, यस, और जो भी आपके डाउट है वो भी लिखें ताकि मैं ये समझ पाऊँ कि कितनी चीज़ें आपको क्लियर हो पा रही है, कितनी नहीं हो पा रही है। अगर आपका कमेंट नहीं आ रहा है तो इसका मतलब कि आपको ये कंटेंट ही समझ में नहीं आ रहा है, ठीक है। तो आप लोगों को जो भी लग रहा हो अच्छा बुरा, आप एक बार लिखें जरूर उसमें, ताकि हम और इंप्रूवमेंट आपको दे पाएँ और चीज़ों में बेहतर कर पाएँ, हमें ये पता चले कि हमारे स्टूडेंट को और क्या डाउट आ रहे हैं, ठीक है। तो हम उस पर काम कर पाएंगे और कंटेंट को और बेहतर दे पाएंगे। चलिए, तो ये आपका था मिक्स्ड फ्रैक्शन जो आपने समझ लिया, उसका मीनिंग समझा हमने। क्वेश्चंस तो आप खुद ही करोगे, क्वेश्चंस की प्रैक्टिस शीट मैं आपको अवेलेबल करवाऊंगा। आप एप्लीकेशन पर जाओगे, वहां पर फ्री में आपको PDF notes plus practice sheet plus test series मिल जाएगा, ठीक है। चलिए, तो अब हम समझते हैं दशमलव भिन्न क्या होता है। जब भी कोई फ्रैक्शन होता है ना, जैसे मान लीजिए मैंने लिखा पाँच बटे दो, तो ये फ्रैक्शन था, अगर इसी को मैं सॉल्व करूं तो आंसर आएगा दो दशमलव पाँच। तो इसको बोलते हैं दशमलव, दशमलव भिन्न भी कह सकते हैं, पर हम दशमलव भी बोलेंगे तो कोई दिक्कत नहीं है। ये है दशमलव, तो ये था फ्रैक्शन, ये था भिन्न। तो अब हम कहाँ पहुंच चुके हैं? अब हम पहुंच चुके हैं भिन्न से, भिन्न से दशमलव पर। अब हम पहुंच चुके हैं भिन्न से कहां पर? दशमलव पर। अब दशमलव में क्या-क्या हो सकता है उन चीजों को समझ लेते हैं कि भाई जब हम डेसिमल जो पढ़ रहे हैं, इन डेसिमल में क्या-क्या हो सकता है, क्या-क्या कहानी इन डेसिमल में हो सकती है, उसको अपन समझ लेते हैं, ठीक है। चलिए, इसको लगाते हैं साइड में, ठीक है। क्या होता है दशमलव, ये हम समझ चुके हैं कि भाई डेसिमल भिन्न क्या होता है। अब मुझे एक बात बताओ, ये जो दशमलव में आंसर आते हैं, तो अगर हम टाइप ऑफ डेसिमल समझना चाहें, type of decimal, type of decimal, दशमलव के प्रकार, दशमलव के प्रकार, ठीक है, टाइप ऑफ डेसिमल, दशमलव के प्रकार, तो दशमलव के प्रकारों को हम समझना अगर चाहें तो कोशिश करेंगे चीज़ों को समझने की और बेहतर तरीके से आपको क्लियर करने की। तो मैंने ये देखा है, आप खुद बताओ कैसे कैसे दशमलव नंबर आपने देखे हैं, कैसे कैसे नंबर देखे आपने। तो सबसे पहली चीज़ सर मैंने ऐसा नंबर देखा है, ठीक है सर, मैंने ऐसे नंबर भी देखे हैं zero point three two nine, sir मैंने ऐसे नंबर भी देखे हैं two and two point three eight nine, ठीक है। फिर बोले सर इसके अलावा ये तो सब नंबर क्या हो रहा है, दशमलव के बाद यहाँ तक खत्म हो गया, ये एक ही एक नंबर के बाद खत्म हो गया, ये भी खत्म हो गया। कुल मिला के ये वो दशमलव नंबर है जो दशमलव के बाद कहीं ना कहीं खत्म हो रहे हैं। खत्म होने को बोलते हैं sir terminating number, terminating decimal. क्या बोलते हैं इसको? Terminating decimal. ये कौन से डेसिमल है? ये है टर्मिनेटिंग डेसिमल। कौन से डेसिमल है सर? ये जो मैंने लिखे हैं ये सारे के सारे टर्मिनेटिंग डेसिमल है। <clears throat> तो फिर और कौन से दशमलव देखें सर? सर जो टर्मिनेट ना हो, जैसे कि जैसे कि zero point three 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 चले ही जा रहा है, जैसे कि zero point five seven five seven five seven, जैसे कि zero point two three one three one three one. तो यहाँ पर आप देखेंगे ये चले जा रहा है ना, डैश डैश का मतलब आगे भी कंटिन्यू है। देखो यहाँ पर देखेंगे दशमलव के जस्ट बाद नंबर रिपीट होना शुरू हो गया, यहाँ भी पाँच सात पाँच सात रिपीट हो रहा है, यहाँ दो रिपीट नहीं हो रहा है, उसके बाद तीन एक तीन एक तीन एक तीन एक रिपीट हो रहा है। तो आपको ये समझना है कि जो रिपीट हो रहा है ये क्या कहानी है, ठीक है। इसी चीज को हम एक तरीके से और लिख सकते हैं, थोड़ा सा अगर इसको हम शॉर्ट में लिखना चाहें तो क्या लिख सकते हैं इसको हम, इसको हम लिख सकते हैं 0.3 पर बार वाले नंबर है सर। ये ये सारे नंबर बार वाले हैं, ये बार बार आ रहे हैं, मतलब ये रिपीटिंग नंबर है। इंग्लिश में रिपीटिंग बोले हैं, हिंदी में बार बोल रहे हैं, और इसी को हम लिखते हैं zero point five seven. Number repeat हो रहा है उस पर बार लगा दो। कौन रिपीट हो रहा है? पांच और सात दोनों रिपीट हो रहे हैं। यहां पर हम लिखेंगे zero point two three one, repeat कौन हो रहा है? केवल थ्री वन, तो बार कहाँ लगेगा? केवल थ्री और वन पर बार लगेगा, बाकी पर नहीं लगेगा। अच्छा, एक बच्चा सोच रहा है और कि सर एक और होता है ना, तो पेशेंस रखो ना, वो भी अपन बना रहे हैं। एक और टाइप के डेसिमल होते हैं जिसमें zero point three two nine eight five two चले जाता है, खत्म ही नहीं होता। ऐसे नंबर, ये वो नंबर है जो चले जा रहे चले जा रहे, खत्म ही नहीं हो रहे हैं। ऐसे ही बहुत सारे नंबर, जैसे मान लो रूट थ्री है, तो रूट थ्री का जो वैल्यू होता है वो एक दशमलव सात तीन दो नौ आठ पाँच और चले जा रहा है, खत्म ही नहीं हो रहा है, ये खत्म ही नहीं हो रहा है, चले जा रहा है, चले जा रहा है। तो आपको समझना यह है कि जितने भी रूट वाले नंबर हैं, रूट से जो बाहर नहीं आते हैं, ठीक है, रूट टेन हो गया है ना, परफेक्ट रूट नहीं होना, रूट चार, रूट नौ, रूट सोलह, ये तो बाहर आ, आ जाएंगे, मतलब ये नॉन टर्मिने, ये टर्मिनेटिंग है, दशमलव के बाद खत्म हो जाएंगे। बट परफेक्ट रूट वाले नंबर जो नहीं होते हैं वो सारे के सारे अगर हम उनको रूट से बाहर निकालने की कोशिश करेंगे तो वो कुछ ऐसा आंसर देंगे जो दशमलव के बाद चले जाएगा, चले जाएगा, खत्म ही नहीं होगा। मतलब कि ये टर्मिनेट हो रहा है, खत्म हो रहा है। टर्मिनेट मतलब क्या होता है? टर्मिनेट का मतलब होता है खत्म होना, दशमलव के बाद खत्म हो गया। ये दोनों जो है ये नॉन टर्मिनेट हैं, ये दोनों डेसिमल जो हैं, ये वाला भी और ये वाला भी, ये दोनों के दोनों क्या हैं? ये दोनों के दोनों नॉन टर्मिनेट हैं, ये दोनों के दोनों क्या हैं? नॉन टर्मिनेट डेसिमल है। पर नॉन टर्मिनेट में दो दो कहानी हो गई। ये जो है, ये वाला जो है, ये रिपीटिंग है, ये कौन सा है? ये डेसिमल रिपीट हो रहा है, रिपीटिंग, ठीक है, ये हो रहा है रिपीटिंग और ये हो रहा है रिपीटिंग का स्पेलिंग से लिख लेना सर, ये हो रहा है रिपीट, यहाँ पर नंबर क्या हो रहे हैं? रिपीट हो रहे हैं, और यहाँ पर नॉन रिपीट हो रहे हैं, नॉन रिपीटिंग, ठीक है। तो मैं अगर इसको शॉर्ट में लिखना चाहूँ, शॉर्ट में, तो ये वाले जो नंबर हैं, ये वाले, ये वाले नंबर हैं टर्मिनेटिंग। क्या है? टर्मिनेटिंग मतलब टी, दशमलव के बाद खत्म हो रहे हैं, ठीक है। ये वाले जो नंबर हैं ये है non terminating, NT, non terminating but repeating, NTR, NTR बोल सकते हैं। टर्मिनेट तो नहीं हो रहे हैं बट रिपीट हो रहे हैं, ठीक है। और ये जो नंबर हैं ये ना तो टर्मिनेट हो रहे हैं, नॉन टर्मिनेट हो रहे हैं, नॉन रिकरिंग हो रहे हैं, नॉन रिपीट हो रहे हैं, तो एनटीएनआर। तो ये हो गए आपके दशमलव के प्रकार, ठीक है। इतने प्रकार के दशमलव आपको देखने को मिलते हैं। अब इन दशमलव को फ्रैक्शन में कैसे ले जाएं, तो ये वाला तो आपको आता है, इसको तो आप बटे में लिख सकते हो। कैसे बटे में लिख सकते हो सर? दो दशमलव पांच लिखा है, दशमलव हटाते तो क्या लगाते हैं? एक, ये सबको मालूम है। और इधर कितने नंबर हैं? एक, तो एक जीरो लगा लोगे तो ये बटे में आ गया। आप चाहो तो इसको सिंप्लीफाई भी कर सकते हो, है ना। दूसरा नंबर देखो क्या लिखा है, दूसरा आपके पास जो नंबर लिखा है वो क्या है? दूसरा नंबर है जीरो पॉइंट जीरो पॉइंट, यहाँ पर लिख देता हूँ। दूसरे वाला जो नंबर है वो क्या है? Zero point three two nine. तो अगर इसको भी हम देखें तो इसका डेसिमल हटाएंगे तो क्या लगाएंगे? वन और तीन जीरो आ जाएंगे आपके। तो ये आपका फ्रैक्शन पी बाई क्यू के फॉर्म में आ गया, मतलब ये एक परिमेय संख्या हो गई, है ना। ये भी पी बाई क्यू के फॉर्म में आ गया, मतलब ये भी एक परिमेय संख्या हो गई। इसको भी पी बाई क्यू के फॉर्म में लिख सकते हो, मतलब ये परिमेय संख्याएं होती है और ये भी परिमेय संख्याएं होती हैं। इसको कैसे लिखते हैं मैं आपको बताऊंगा। फिलहाल इसका मतलब हो गया वन बाय थ्री, क्या हो गया? वन बाय थ्री। इसका मतलब हो गया फिफ्टी सेवन अपॉन में नाइनटी नाइन। अगर आप कैलकुलेटर में सत्तावन बटे निन्यानवे का भाग दोगे तो आपको यही मिलेगा। अब ये सत्तावन बटे निन्यानवे कैसे आ रहा है, इसके लिए मैं बैठा हूं, आपको अगला टॉपिक ही मैं ये पढ़ाने वाला हूं कि कोई भी बार वाले नंबर जो है उनको हम बटे में लिख सकते हैं। किसी भी बार वाले नंबर को, मतलब जो दशमलव के बाद रिपीट हो रहा है उसको हम बटे में लिख सकते हैं, और ये हमारा अगला टॉपिक है। तो वहां हम क्या पढ़ेंगे अगर मैं यहाँ पढ़ाऊंगा तो, इसलिए यहाँ पर केवल चीजों को समझो, वहां हम ये चीजें कवर करेंगे। इसको बटे में लिखना चाहें तो हम क्या लिख सकते हैं, तो इसको अपन लिखेंगे दो सौ उनतीस बटे नौ सौ नब्बे।
इसको अगर कैलकुलेटर में हल करोगे तो आपको यही आंसर मिलने वाला है, ठीक है। आप चाहो तो मोबाइल में कैलकुलेटर में देख लो, आपको इस टाइप से आंसर मिल जाएगा। कुल मिला के चाहे सर ये वाले नंबर हो चाहे ये वाले हो, इनको हम बटे में लिख सकते हैं, मतलब ये और ये, ये दोनों के दोनों मिलके क्या है, ये दोनों के दोनों क्या है, रेशनल नंबर है, परिमेय संख्या है। क्या है, परिमेय संख्या है। रेशनल मतलब परिमेय। ये दोनों के दोनों क्या है, परिमेय संख्याएँ हैं, ये भी और ये भी। और ये जो बच गया कैटेगरी, ये है अपरिमेय, क्योंकि अगर मैं चाहूँगा भी ना तो इसको मैं पी बाई क्यू में नहीं लिख सकता, है ना, और मेरे चाहने से कुछ नहीं होता, इसको कोई भी नहीं लिख सकता, इसको पी बाई क्यू में नहीं लिख सकता। अगर आपने लिखा भी, मान लो रूट थ्री बाई वन लिख दिया, पर परिमेय किसको बोलते हैं, इसने कंप्लीट होना चाहिए, पूरा पूरा होना चाहिए, रूट में नहीं होना चाहिए, आधा दूधा सवा डेढ़ पौने दो नहीं होना चाहिए। यहाँ पर पूरा पूरा नंबर होना और यहाँ भी, ये मैं पहले कवर कर चुका हूँ परिमेय संख्या क्या होती है, भिन्न और परिमेय संख्या में पहले ही फर्क डिफरेंस देख चुके हैं। तो आपको कुल मिला के समझना क्या है कि ये रूट वाले जो भी नंबर है ना, जितने भी रूट वाले नंबर हैं रूट से बाहर नहीं आते हैं, वो सब अपरिमेय है। क्या है वो सब अपरिमेय है, वो सब इरेशनल है। जितने भी रूट वाले नंबर हैं जो रूट से बाहर नहीं आ रहे हैं वो सब अपरिमेय। रूट से बाहर आ जाए तो तो परिमेय है, पर रूट से बाहर नहीं आना चाहते हैं वो अपरिमेय है। और अगर उनको हमने जबरदस्ती रूट से बाहर निकाला तो उनका आंसर ऐसे आता है, दशमलव के बाद खत्म ही नहीं होगा, खत्म ही नहीं होगा, चले जाएगा और रिपीट भी नहीं होगा, बदल बदल के नंबर आएगा, क्योंकि रिपीट होगा तो, तो ये कंडीशन आ गई और इसको तो हम लिख सकते हैं। तो रूट वाले सारे नंबर क्या हैं, अपरिमेय हैं, जो रूट से बाहर नहीं आते हैं, और अगर हम जबरदस्ती उनको रूट से बाहर निकालेंगे भी तो उनका जो आंसर आएगा वो दशमलव के बाद चला ही जाएगा, चला ही जाएगा, खत्म ही नहीं होगा, और खत्म तो होगा नहीं पर साथ ही साथ रिपीट भी नहीं हो रहा है। तो इसलिए हम इनको कहते हैं non terminating non repeating numbers, और ये सारे के सारे अपरिमेय होते हैं। I hope कि आपको डेसिमल समझ आया होगा। फ्रैक्शन क्या होता है, डेसिमल क्या होता है, इसको अपन ने समझा। अब लास्ट जो आपका बचता है इस टॉपिक में फ्रैक्शन वाला पार्ट, देखिए तीन टाइप के फ्रैक्शन थे, एक साधारण भिन्न थे, रामायण कैसे पढ़ते हैं, किताब में दो बटे तीन क्या होता है ये सब। दूसरा हमने पढ़ा दशमलव भिन्न या दशमलव भिन्न मतलब दशमलव ही होता है, और तीसरा वितत भिन्न मतलब यहाँ पर बटे बटे बार बार लगा होगा। तो इस केस में क्या होगा, ऐसे सवाल आपको एग्जाम में देखने को मिलेंगे। अब इसको समझ लेते हैं, इसको हल कैसे करते हैं, ठीक है। अगर मैं इस एक में जोड़ूं क्या ये, तो क्या संभव है, क्योंकि मुझे ये नहीं पता है कि ये है क्या, ये क्या है, और उसको मैं एक में कैसे जोड़ पाऊंगा। जब मुझे ये पता हो कि ये पाँच है, सात है, दस है, तो एक में जोड़ सकता हूँ। इसका मतलब इसका सॉल्यूशन हम यहाँ से स्टार्ट नहीं कर सकते, इसका सॉल्यूशन यहाँ से स्टार्ट नहीं कर सकते। तो फिर मुझे जो पॉसिबल कंडीशन दिखी, मुझे जो संभावना दिखी इसको सॉल्व करने की, इसको सरल करने की, वो संभावना दिखी यहाँ पर। सबसे पहले मुझे जो संभावना हल करने की दिखी, वो संभावना दिखी मुझे यहाँ पर। सबसे पहले मैंने इसको हल किया, इस एक बटा एक सही एक बटा दो को, ठीक है। अब यहाँ पर इसको पढ़ने से पहले मैं एक चीज थोड़ी सी आपको बारीक चीज बताना चाहूंगा, और बारीक चीज क्या है, कभी भी कभी भी आपको ऐसा दिखे एक बटा ए अपॉन बी, एक बटा ए अपॉन बी। तो इसका मतलब होता है एक बटा है तो इसको हम लिखते हैं ऐसे, एक बटे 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 बार बार नहीं लगाते कभी भी। अगर गणित में कहीं बार बार अपॉन आ रहा है, डिवाइड आ रहा है, तो उसको बार बार नहीं लगाना है, उसको हटाना है। कैसे हटाना है? तो ऐसे हटाना है। एक अपॉन में क्या है? ए, और ए के अपॉन में क्या है? बी। पर हम बार बार अपॉन नहीं लगा सकते, एक बार लगा चुके हैं, तो ए के अपॉन में बी, तो आपका जो आंसर आएगा वो आएगा बी अपॉन ए। कुछ पल्ले पड़ी कहानी। तो अगली बार से मैं इतनी माथापच्ची नहीं करूंगा, मैं सीधे यहां से यहां पहुंचूंगा। तो अब लॉजिक सोचो कि कहीं पर अगर वन अपॉन ऐसा लिखा है तो ये ए अपॉन बी था, तो ये क्या बन गया? बी अपॉन ए बन गया। मानते हो इसी चीज को? अगर वन के अपॉन में कोई फ्रैक्शन है और वो हम वन हटाना है, वन के अपॉन में कोई फ्रैक्शन है और वन हटाना है, तो आप इसको घुमा दो बस, बाकी कुछ भी नहीं। तो ये ट्रिक बन गया। जैसे मान लो मैंने लिखा one upon P upon Q, तो ये हो जाएगा क्यू अपॉन पी। अगर मैंने लिखा one upon M upon N, तो ये हो जाएगा एन अपॉन एम, उल्टा। बात समझ में आ रही है? वन के अपॉन में अगर लिखा हो तो आप मुझे एक बात बताओ, हमारे पास भी तो ऐसे सवाल है, अगर हम इसको हल करें इसको, तो ये कितना हो जाएगा? ये हो जाएगा तीन बटे दो। कितना हो जाएगा ये? इसका आंसर आएगा तीन बटे दो। हाँ या ना? मैं यहाँ लिख देता हूँ। अभी क्या दिख रहा है तुम्हें? सर ये एक के बटे में है, तो जब इसको हम इसमें जोड़ेंगे तो ये ऐसे जुड़ेगा, दो बटे तीन होके जुड़ेगा, हाँ या ना? तो इसको अपन कैसे सॉल्व करेंगे समझते हैं और फाइनल आंसर आपको देने को सबसे पहले इसको स्टेप में डिवाइड कर लीजिए। पहला स्टेप होगा, ये हमारा दूसरा स्टेप होगा, और हम तीसरा स्टेप ये होगा हमारा, और चौथे स्टेप में हमारा आ रहा होगा आंसर। सबसे पहले इसको हल करेंगे तो पहला स्टेप हमारे पास क्या आया, दिख रहा है आपको क्लियर? चलिए पहले स्टेप में हमारे पास लिखा है one plus one upon two. क्या लिखा है? One plus one upon two. इसको सॉल्व करेंगे तो दो एकम दो और एक तीन बटा दो आया, हाँ है ना? अब ये जो है ये इसके बट्टे में लिखा हुआ है, तो स्टेप नंबर टू जो हमारे पास है वो क्या है? वन प्लस वन अपॉन ये आंसर। तो हम क्या करेंगे, इसी आंसर को उठा के यहाँ उल्टा करके रख लेंगे दो बटे तीन। क्यों उल्टा किया आप समझ पा रहे हो? क्योंकि ये जो आंसर था, ये जो आंसर था ये वन के अपॉन में लिखा था, अगर ये वन के अपॉन में है तो ये उल्टा होके इसमें जुड़ जाएगा। बोलो हाँ ना। इससे पहले मैंने यही तो समझाया, चाहो तो एक बार रिपीट करके देखो इसको मैं क्या समझाना चाह रहा हूँ कि वन के अपॉन में अगर ऐसा कुछ लिखा है तो इसको हम ऐसा लिख सकते हैं। तो यहाँ पर क्या है, वन के अपॉन में तीन बटा दो था तो हमने इसको दो बटा तीन लिख दिया, हाँ या ना? I hope कि आपको चीजें क्लियर हो, हो गई होगी। ये रिवर्स होके आ गया। अब ये तीन एकम तीन और दो कितना हो गया, पांच बटे तीन, ठीक है। तीसरी स्टेप हमारी क्या है देखो जरा, तीसरी स्टेप ये रही, तो वन प्लस वन प्लस और वन अपॉन में ये पूरा आंसर ये वाला, तो ये उल्टा होके यहाँ आ जाएगा तीन बटे पाँच, पाँच बटे तीन उल्टा होके यहाँ आ गया। अब ये पाँच एकम पाँच और तीन कितना हो गया, आठ बटे पाँच। लास्ट स्टेप पर हम जा रहे हैं, लास्ट स्टेप हमारी क्या है, one plus one upon something, तो ये वापस वही कहानी पाँच बटे आठ। कुछ भी नहीं करना है, ये तीन बटा दो यहाँ दो बटे तीन हो जाएगा, ये पाँच बटे तीन, तीन बटे पाँच हो जाएगा, ये आठ बटे पाँच, पाँच बटे आठ हो जाएगा और आपको आंसर मिल जाएगा आठ एकम आठ और पाँच तेरह बटे आठ, यही आपका आंसर। तो इसका जो आंसर आएगा वो आएगा तेरह बटे आठ।
अगर आपको चीज़ें समझ में आए तो वीडियो को पॉज करके इसको एक बार खुद करके देखो, आ जाएगा। और अगर नहीं भी आया तो मैं करवा ही रहा हूँ, तो आपको गलती समझ में आ गई कि कहाँ आप अभी भी गलत कर रहे हो, इसलिए एक बार पॉज करके खुद करना, फिर आप प्ले करके फिर समझना, तो आप ये समझ पाओगे कि मुझे कहाँ फोकस करना था और कहाँ स्किप करना था, ठीक है। चलिए, तो पहली स्टेप हमारे पास यहाँ से क्या हो जाएगी, सबसे पहली वाली स्टेप जो हमारी हो गई वो ये हो गई, पहली स्टेप, ये दूसरी स्टेप है ना, और ये वाली तीसरी स्टेप, और ये हमारी हो गई चौथी स्टेप। क्लियर? तो पहली स्टेप में हमारे पास क्या आंसर आ रहा है देखो जरा, एक प्लस दो बटे तीन कितना आएगा, तीन एकम तीन और दो, पाँच बटे तीन। फिर दूसरी स्टेप जरा देखो क्या लिखा है, दूसरी स्टेप में लिखा है वन प्लस, वन प्लस क्या, यही वाला उल्टा हो क्या आएगा, तो ये हो गया आठ बटे पाँच। तीसरी स्टेप बोलो क्या आएगा सर, तीसरी स्टेप में हमारे पास ये है वन प्लस, तो वन प्लस क्या, ये पाँच बटे आठ, तो आठ एकम आठ और पाँच तेरह बटे आठ। फिर चौथी स्टेप हमारे पास क्या आएगी सर, चौथी में हमारा आंसर आने वाला है वन प्लस और जो भी हमारे यहाँ है आठ बटे तेरह, तो तेरह एकम तेरह और आठ इक्कीस, इक्कीस बटे तेरह, यही आपका आंसर। तो इसका आंसर कितना आ गया, इक्कीस बटे तेरह। अगला सवाल देखो जरा, थर्ड, फटाफट स्पीड से इनको आप करोगे, आप खुद करोगे या आप सेल्फ करोगे, या आप क्या करोगे, सेल्फ। अब मेरी बात को सुनना भाई, कुछ यूट्यूब वाले तुमको इसके tricks भी बताएँगे, कैसी tricks कि यहाँ से लेके यहाँ तक सीधा जोड़ दो, सीधा ही उत्तर लिख दो, पर यकीन मानिए tricks के भरोसे आपका सिलेक्शन नहीं होगा, उनके बहकावे में ना आए, चीज़ों के बेस को समझे। अगर प्रश्न एग्जाम में थोड़ा भी यहाँ वन की जगह टू लिख दिया या इधर उधर कुछ कचरे दिया तो आप आपके कचरे हो जाएँगे। इसलिए चीज़ों को समझे पहले, फिर आप कॉन्सेप्ट को समझे। tricks के भरोसे रहोगे तो एग्जाम में वो वाला सवाल नहीं आएगा जो आपने ट्रिक में सीखा था, कोई और आ रहा होगा तो लटक जाओगे भाई फिर तो। इसलिए <clears throat> पहले चीज़ों पर फोकस करें, कॉन्सेप्ट को समझे। तो ये सवाल आप खुद करेंगे, इसको मैं कर रहा हूँ। यहाँ पर देखिए पहली स्टेप में क्या आएगा, one plus one upon x, तो आपका आंसर आ गया x plus one upon x. फिर दूसरी स्टेप हमारी क्या आएगी, वन प्लस ये जो था ये उल्टा होके जाएगा तो <clears throat> एक्स अपॉन में ये आ गया, और इसी को हम सॉल्व करेंगे। ये पहली स्टेप थी, ये दूसरी स्टेप है, तो ये आपका आ जाएगा x plus one plus x upon में एक्स प्लस वन। तो एक्स और एक्स कितना हो गया, दो एक्स प्लस एक अपॉन में एक्स प्लस एक, ठीक है। तीसरी स्टेप में हमारा आंसर आएगा, इसमें तीसरी स्टेप में आंसर है तो वन प्लस जो भी आंसर आया वो उल्टा होके आएगा, तो एक्स प्लस वन अपॉन में दो एक्स प्लस वन। एलसीएम लोगे तो आंसर आएगा दो एक्स प्लस वन, यही दो एक्स प्लस वन यहाँ आ जाएगा, तो दो x plus one plus x plus one, तो एक्स कितना हो गया, तीन हो गया, और दो भी एक और एक कितना हो गया, दो हो गया, अपॉन में कितना आ गया, दो एक्स प्लस एक, तो यही आपका हो गया आंसर। कितना आ गया, तीन एक्स प्लस दो अपॉन में दो एक्स प्लस एक।
I hope कि आपको चीज़ें क्लियर हो गई होगी मैं क्या कहना चाह रहा हूँ, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं। अगला देखिए, अगला जो सवाल है वो ये रहा, और ये खुद आप करेंगे, यहाँ पर ध्यान रखना माइनस है, बस इतना ध्यान रखना, प्लस नहीं है माइनस है। मैं इस सवाल की बात करता हूँ, इसमें आपको आंसर दिया हुआ है, आपको एक्स वाई और जेड की वैल्यू निकालनी है। तो आप मुझे बताएं मेरा पहला स्टेप क्या है सर, मुझे बताएं पहला स्टेप हमारा क्या है। ये पहली स्टेप है, ये दूसरी स्टेप है, और तीसरी स्टेप में हमारा आंसर आ रहा है, और वहां पर वन प्लस नहीं है, बस उसको उल्टा करेंगे। तीसरी स्टेप में हम वन प्लस नहीं करेंगे, केवल इस आंसर को उल्टा करेंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा, हाँ या ना, प्लस नहीं है। तो पहली स्टेप हमारे पास है y plus one upon z. दूसरी स्टेप में हमारे पास क्या आंसर आ रहा है, देखिए x प्लस, यहाँ से जो भी आंसर आएगा वो उल्टा होकर आएगा x प्लस। और तीसरी स्टेप में हमारे पास क्या है, वन अपॉन। तो आपको ये देखना है कि तीसरी स्टेप जो हमारी है वन अपॉन में ये आंसर आएगा इधर वाला, तो ये आंसर हमारे पास ऑलरेडी है। तो तीसरी स्टेप में जो हमारा आंसर आया है वो वन अपॉन में आया है, और ये आंसर हमें दिया है कितना, ये आंसर हमारे पास है नौ बटा छब्बीस, तीसरा आंसर हमें दिया हुआ है। आप खुद सोचें कि ये नौ बटे छब्बीस जो है वो यहाँ से आया होगा और यहाँ से घूम के आया होगा, तो यहाँ पर जो आंसर था वो क्या था, ये था नौ बटे छब्बीस, मतलब छब्बीस बटे नौ था। क्या था, छब्बीस बटे नौ। क्लियर। छब्बीस बटे नौ को अगर आप सॉल्व करोगे तो समझ में आएगा, नौ का भाग दो इसमें, नौ का भाग देंगे तो नौ दुआ अट्ठारह प्लस कितना बच गया सर, आठ बटे नौ। कहने का मतलब ये है कि सर ये हो गया आपका x का वैल्यू, ये हो गया आपका x का वैल्यू, और यहाँ प्लस में कितना है आठ बटे नौ, x बराबर है दो और प्लस में आठ बटे नौ। अब ये आठ बटे नौ ऊपर से आया था, थोड़ा सा दिमाग पे प्रेशर डालो, पिछले जो सवाल किए ना उन पे फोकस करो कि कहाँ से क्या वैल्यू आई थी। अब जब हम रिवर्स जाएंगे तो कैसे होगा, ये वैल्यू हमारे पास यहां से आती थी, देखो जरा पिछले सवालों में क्या होता था, कौन सी वैल्यू कहां से आती थी, ये तीन बटा दो यहां आता था उल्टा होके, तो जब वापस आएगा तो दो बटे तीन वापस तीन बटा दो होके चले जाएगा, ठीक है ना। तो मैं वही तो कर रहा हूँ। तो यहाँ पर क्या है हमारे पास, देखिएगा ये आठ बटे नौ है, तो यहाँ पर क्या जाएगा नौ बटे आठ, बट यहाँ ये दो टुकड़ों में था तो इसमें आठ का भाग दोगे तो आठ एकम आठ प्लस एक बटा आठ। देखो तो अब आपको समझ में आ गया कि सर ये वाई का वैल्यू क्या है वन, जेड का वैल्यू क्या दिख रहा है एट, तो आपको समझ में आ गया कि वाई का वैल्यू क्या हो गया वन, जेड का वैल्यू कितना आ गया एट, और आपका एक्स का जो वैल्यू आ गया वो कितना आ गया दो। तो टोटल आंसर कितना आ गया आपका ग्यारह। यही आपका आंसर। आई होप कि आपको ये वाला सवाल समझ में आया होगा, और नहीं आया तो कोई टेंशन नहीं है, एक बार थोड़ा सा रिवाइज करना चीज को, वापस से इससे पहले वाले दो सवाल करके देखना और फिर इसको करके देखना। मैं एक और ऐसा ही सवाल आपसे करवा रहा हूँ, ये वाला, जहां पर ए बी सी डी आपको निकालना है। तो आप खुद सोचो पहली स्टेप हमारी क्या है, सी प्लस डी, पेन का कलर बदलते हैं यहाँ पर थोड़ा सा। पहली स्टेप हमारे पास जो है वो है C plus one by D, दूसरी स्टेप हमारे पास है बी प्लस समथिंग, ठीक है। पहली स्टेप, दूसरी स्टेप, तीसरी स्टेप। तीसरी हमारे पास क्या है, A plus, A plus something, और चौथी हमारे पास है वन अपॉन, चौथी हमारे पास है वन अपॉन, है ना, वन अपॉन जो भी यहाँ का आंसर होगा वो। तो ये जो आपका आंसर फाइनल आ रहा है वो आ रहा सत्रह बटे साठ। तो सोचो ये सत्रह बटे साठ क्यों हो गया, क्योंकि ये वन अपॉन में था, इसका मतलब कि यहाँ पर जो आया था यहाँ से वो साठ बटे सत्रह उल्टा होके आया था। बट यहाँ पर दो वैल्यूज थे, सिंगल आंसर नहीं था, ये किसी चीज को जोड़ने पर आया था ये। तो हम वापस से अगर सत्रह का भाग देंगे तो सत्रह पंच सत्रह तिया इक्यावन हो जाएगा, प्लस तीन बार भाग गया, बचा कितना, नौ बटे सत्रह। कहने का मतलब यह है कि आपको पता चल गया कि इस ए का वैल्यू ही क्या है, थ्री है, और यहाँ पर क्या था, यहाँ पर था नौ बटे सत्रह। ये नौ बटे सत्रह कहाँ से आया होगा, यहाँ से आया होगा, कैसे, उल्टा होके। तो यहाँ पर था सत्रह बटे नौ, आप जब नौ में भाग दोगे तो नौ एकम नौ, बचेगा कितना, आठ बटे सत्रह, नौ। इसका मतलब कि बी का वैल्यू हमारा क्या हो गया, बी का वैल्यू हमारे पास आ गया एक, और ये आठ बटे नौ था यहाँ पर, पर ये आठ बटे नौ यहाँ से आया था जो कि नौ बटे आठ था। जब आठ का भाग दोगे तो आठ एकम आठ प्लस एक बटे आठ, कहने का मतलब है कि सी का वैल्यू हो गया ये और डी का वैल्यू हो गया ये, सारी की सारी वैल्यूज आ गई। तो आप खुद कहो कि A plus B plus C plus D क्या हो जाएगा। ए का वैल्यू कितना है, ए का वैल्यू है सर कितना, तीन। ए का वैल्यू कितना है, तीन। बी का वैल्यू बताओ जरा, बी का वैल्यू है सर एक। सी का वैल्यू बताओ जरा सर, सी का वैल्यू भी एक, और डी का वैल्यू कितना है आठ। आठ और दो दस और तीन तेरह आपका आंसर आ गया। तो A plus B plus C plus D कितना आ जाएगा, तेरह। ये आप खुद करें और समझे चीज़ों को। नहीं आए तो कमेंट में लिखें कि सर ये क्वेश्चन नंबर हमसे फिर नहीं बन पाया तो हम आपके लिए अगला लेकर आएंगे वीडियो। मेरे उद्देश्य ये है कि मैं सवाल करवाने नहीं बैठा हूँ, मैं आपको कॉन्सेप्ट सिखा रहा हूँ। ऐसे सवाल जो एग्जाम्स में आपने कभी देखे नहीं हो, ना आपने कहीं बुक में देखे हो, वो भी अगर एग्जाम में दिख जाए तो आप कर दो। मेरा उद्देश्य ये होगा कि जो सवाल मैं करवा रहा हूँ वो मैं कॉन्सेप्ट क्लियर करवाने के लिए करवा रहा हूँ। हालांकि ऐसा नहीं कि ये सवाल आ नहीं सकते, ये भी आ सकते हैं, पर इसकी कोई गारंटी भी नहीं कि ये सवाल आ जाए। तो मेरा पढ़ाने का ये उद्देश्य है कि मैं आपको जो पढ़ाऊँ उससे आप इतना सीख जाओ कि जो आपने नहीं भी पढ़ा हो पर आपके कॉन्सेप्ट इतने क्लियर हो गए हैं कि जब एग्जाम में जाओ तो नए सवालों को भी क्रैक कर जाओ, तो तो आपने पढ़ाई की, अदरवाइज आपका रट्टा मारना ही चल रहा है। तो इसीलिए हम ये सीरीज चला रहे हैं। हम आपको केवल maths में हंड्रेड परसेंट स्कोर नहीं करवा रहे होंगे, हम आपको एक maths का टीचर बनाने की कोशिश कर रहे हैं। तो आपको भी हमारा साथ देना चाहिए और चीज़ों को बेहतर तरीके से समझना चाहिए। तो ये आज की अपनी class हो गई है। अब अपन अगला 1.3 जो अपना है 1.1, हम दो चीज़ें डिस्कस कर चुके हैं। एक तो अपना 1.1 हो चुका है संख्याओं के बारे में, 1.2 हो चुका है दशमलव और भिन्न के प्रकार। अगला जो यूनिट होगा 1.3 होगा। और एप्लीकेशन Udaan Digital App पर क्या है, आप आपसे मेरी रिक्वेस्ट है कि हमारे जो वीडियो class है वो यूट्यूब पर ही देखें आप। वीडियो class कहाँ देखें आप, यूट्यूब पर। बट उसका जो नोट्स है वो आपको कहाँ मिलेगा, एप्लीकेशन पर। आप हमारा Udaan Digital का एप्लीकेशन डाउनलोड करें, वहां पर आपको maths Dhasu करके एक कोर्स मिल जाएगा, है ना, maths Dhasu. उस maths Dhasu में क्या है, maths Dhasu में आपको 1.1 का नोट्स, class नोट्स, प्लस उसका टेस्ट सीरीज, उसी का इसी से रिलेटेड संबंधित क्वेश्चंस आपको वहाँ मिल जाएंगे, जिसमें आप क्वेश्चन की प्रैक्टिस कर रहे होंगे और टिक लगा रहे होंगे। और आज शाम तक ही आप खुद पता कर रहे होंगे कि कितने सवाल हमें आए, कितनी चीज़ें समझ आई, कितनी अभी नहीं आई है, कितना हमें और रिविजन करना है, यू हमें वीडियोस को कितनी बार रिवाइज करना है, कितनी बार हमें चीज़ें वापस से देखनी है ताकि हम चीज़ों को कवर कर पाएँ। और चूंकि आपको maths का टीचर बनना है तो मेहनत तो भाई करनी पड़ेगी, उसकी कोई शॉर्ट ट्रिक है नहीं। तो चलिए मिलते हैं इसी के साथ अपनी अगली class 1.3 में। Thank you.